त्रिफला गूगल के बारे में बताने के लिए आया हूँ। तो त्रिफला गूगल जो है ना, यह दवाई सभी जगह बहुत अच्छे से, बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया जाता है। लेकिन इसका क्या कार्य कारण भाव क्या रहता है, इसको कौन-कौन सी अवस्थाओं में देना चाहिए और कौन-कौन से प्रयोजन से देना चाहिए, यह जानना बहुत ज़रूरी है। तो मैं त्रिफला गुगुल जो है उसके बारे में विस्तार से बताऊंगा। अलग-अलग ग्रंथों में त्रिफला गुगुल जो है वो अलग-अलग औषधियों के निर्मित के साथ बनाया जाता है। मतलब उन जब ये घटक द्रव्य जो रहते हैं त्रिफला गुगुल के, वह अलग-अलग रहते हैं। सबसे पहले हम लोग भैषज्य रत्नावली वाला जो त्रिफला गुगुल है वह देखेंगे कि भैषज्य रत्नावली में त्रिफला गुगुल किस तरह से बताया है और क्या इसका प्रयोग होता है। तो त्रिफला गुगुल जो है ना वह भैषज्य रत्नावली में व्रणशोथ रोगाधिकार में बताया है। व्रणशोथ मतलब वुंड भी हो गया है और स्वेलिंग भी है, बहुत ज़्यादा, बहुत बड़ा घाव हो गया है और उसमें स्वेलिंग भी है, स्त्राव भी निकल रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया गया है। तो पहले हम श्लोक देखेंगे और उसके बाद में उसके कंटेंट्स देखेंगे और वह कैसे कार्य करता है वह देखेंगे। तो त्रिफला गुगुल के बारे में बता रहे हैं कि ये क्लेद पाकस्तु त्रिगंध व्रण तो व्रणा महांत सरुजा सरस्वतः। फिर से बोलता हूँ, ये क्लेद पाकस्तु यह क्लेद पाकस्तृति गंधवंतो व्रणा महांत सरुजा सशोतः प्रयांतिते गुल गुल मिश्रितेन पीतेन शांति त्रिफला रसेन। या मतलब यह है कि दो तोला त्रिफला का स्वरस लेना है और उसमें गुगुल मिला देना है और फिर उसको मिक्स करके इतना घोटते जाना है। और यहाँ पर गुगुल जो है वह एकदम शुद्ध किया हुआ है और त्रिफला के काढ़ा में ही शुद्ध किया हुआ है और फिर घृत में, घृत और त्रिफला के काढ़े में ही शुद्ध किया हुआ वह त्रिफला जो है वह त्रिफला के काढ़े में डाल के और फिर उसको घोटा जा रहा है। घोटते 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 वह न अवलेह जैसा हो जाता है। फिर उसके बाद और मंदाग्नि पे उसको पका रहे हैं तो फिर वह इतना बन जाता है कि गोली बना लिया जाए। तो यह जो गोली बन जाता है ना, तो यह त्रिफला गुगुल हो जाता है। इसको टैबलेटिंग मशीन में डाल के टैबलेट बना लीजिए या हाथ से भी बना सकते हैं घी के साथ। तो जो भैषज रत्नावली का त्रिफला गुगुल है यह क्या क्या चीज़ पे काम करता है, तो क्लेद अगर आ रहा है, कोई भी व्रण में बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है, मतलब पस आ रहा है, तो यह त्रिफला गुगुल वहाँ पे काम करता है। उसके बाद में अगर पाक हो रहा है, कोई भी चीज़ पक रहा है बहुत ज़्यादा, ऐसा पच्यमान अवस्था में कोई व्रण है अगर वो पक रहा है तो उसमें त्रिफला गुगुल देने से फ़ायदा होता है। फिर उसके बाद में क्लेद भी है और स्त्राव भी है, मतलब वहाँ पानी पानी भी बहुत ज़्यादा हो रहा है और स्त्राव भी हो रहा है। जैसे कि वेरिकोज वेरिकोज वेन का अल्सर जो रहता है, वेरिकोज वेन्स अगर फट जाती है तो अल्सरेशन हो जाता है, तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा स्त्राव निकल रहा होता है, क्लेद भी आ रहा होता है। ऐसे कंडीशन में अगर हमने त्रिफला गुगुल दे दिया तो बहुत अच्छा फायदा होता है। ऐसे डायबिटिक वुंड जब रहता है, जो कोई भी दवाइयों से हील नहीं हो रहा होता है, तो उसमें त्रिफला गुगुल दे दिया ना तो ये एकदम बेस्ट एंटीबायोटिक है और बहुत अच्छे से व्रण का रोपण करता है, व्रण का शोधन करता है और पूरी तरह से सुखा देता है। उसी तरह से जब पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा वो व्रण की तरह से पेन हो रहा है, इतना पेन हो रहा है कि बर्दाश्त नहीं हो रहा है, तब त्रिफला गुगुल देने से फायदा होता है। और शोथयुक्त व्रण है, मतलब पूरा स्वेलिंग है और बहुत ज़्यादा व्रण बढ़ रहा है, तो उसमें त्रिफला गुगुल देने से फायदा हो जाता है। अब मैं इसका जो दूसरे हमारे जो सर का जो पीडीएफ है नोट्स, उससे मैं बताता हूँ कि उसमें अलग अलग ये बताया है। तो पहले शारंगधर का लेंगे कि शारंगधर संहिता में क्या बताया है। शारंगधर संहिता में बताया है कि त्रिफला का चूर्ण लेना है, त्रिफला का चूर्ण ट्वेल्व तोला लेना है, बारह तोला लेना है, और पीपल का चूर्ण लेना है चार तोला, पिपली जो रहता है पिपली वह लेना है चार तोला, उसके बाद में शुद्ध गुगुल लेना है बीस तोला, सबको खरल करके और घी के साथ तीन तीन रत्ती की गोलियां बना लेना है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, शारंगधर संहिता में ऐसा बताया कि त्रिफला का चूर्ण लेना है बारह तोला, पिपली का चूर्ण लेना है चार तोला, और उसके बाद में शुद्ध गुगुल बीस तोला, इसको खरल करके घी के साथ मिक्स करके और फिर इसकी गोलियां बना लेनी है। तो यह जो है शारंगधर संहिता वाला त्रिफला गुगुल है, उसमें ऐसा है कि ये दो से चार गोली सुबह शाम लेना है त्रिफला के काढ़ा के साथ या गोमूत्र के क्वाथ के साथ। तो अगर इस तरह का जो है जिसमें पिपली है और त्रिफला चूर्ण है और त्रिफला का गुगुल के साथ मिश्रण करके जो बनाया है, पिपली है ना, तो वो क्या करेगा, दीपन पाचन कार्य करेगा, व्रण को जल्दी सुखाएगा। तो इसके सेवन से क्या होता है, तो वातज शूल जो रहता है, जो भी वायु की वजह से पेन हो रहा है कोई भी व्रण में, वह ठीक हो जाता है। फिर उसके बाद भगंदर जो रहता है, फिस्चुला इन एनो, फिस्चुला रहता है ना, उसमें जो जख्म रहती है वो जल्दी से ठीक हो जाता है। फिर सूजन जो रहती है बॉडी में, अगर कोई भी व्रण में स्वेलिंग बहुत ज़्यादा आया है या स्थानिक अगर शोथ है वहाँ पर, आज हम लोगों ने चरक संहिता में पढ़ा था कि श्लीपद रहता है, अलग अलग स्थानिक हमने ये शोथ के अलग अलग चीज़ देखी, जैसे गिलायु शोथ रहता है, फिर मूत्र वृद्धि का शोथ रहता है, कहीं भी जो स्वेलिंग है जहाँ पर, वहाँ पर स्थानिक कहीं भी स्वेलिंग है उसमें त्रिफला गुगुल बहुत अच्छा काम करता है। फिर बवासीर जो रहता है, शुष्क बवासीर या स्त्रावी बवासीर, दोनों में इसका प्रयोग किया जा सकता है। सेफ ड्रग है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, या पेट अच्छे से साफ करता है, हीलिंग अच्छे से कर देता है। और जैसे स्त्रावी अर्श में दिया तो वह वहाँ पे जो ब्लीडिंग हो रही है उसको वो सुखा देगा, त्रिफला है इसलिए वह पूरी तरह से सुखा देगा। और यह पाइल्स में भी बहुत अच्छा काम करता है, लेखन कार्य करके और उसका पाचन कर देगा, संप्राप्ति को भंग कर देगा। उसी तरह से बवासीर और भगंदर में अगर कब्जियत हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है और पेट साफ नहीं हो रहा होता है, तो उसमें अगर त्रिफला गुगुल दे दिया, दो दो गोली सुबह शाम दे दिया ना, तो अच्छे से पेट साफ होने लगता है। जब पेट साफ होगा, मल निकलते जाएगा, तो हीलिंग प्रोसेस फास्ट हो जाता है। और त्रिफला खुद ही ऐसा चीज़ है जो हील करता है।
बवासीर के मस्से को सुखा देता है, स्रावी अर्श को भी सुखा देता है, इसलिए इसको बहुत अच्छा फायदा होता है। और जब तक त्रिफला गुगुल का प्रयोग कर रहे हैं तब तक ये कब्जियत नहीं होने देता है। और दूसरा बात है कि पुराना पुराना अगर कॉन्स्टिपेशन है, पुराना कब्जियत है, उसको भी ये ठीक कर देता है। अब ये डिपेंड करता है कि आप त्रिफला गुगुल कहाँ का ले रहे हैं। अगर आप कोई कंपनी मेड ले रहे हैं और आपको रिजल्ट नहीं आ रहा, इसका मतलब उसमें शुद्ध गुगुल नहीं डाला है, शुद्ध त्रिफला नहीं डाला है। क्या होता है कि लोग को ना कंपनी वाले जो मेडिसिन बनाते हैं वो मास प्रोडक्शन में बनाते हैं, उनको प्रॉफिट करना होता है, वो ये नहीं देखते हैं कि गुणवत्ता कितनी है। तो इसलिए सबसे अच्छा है कि आप लोग खुद ही त्रिफला गुगुल बना लीजिए, बहुत अच्छा फायदा करेगा। और यह ये जो त्रिफला गुगुल है यह थोड़ा रेचन कार्य भी करता है, मतलब अच्छे से पेट साफ करता है, वायु का शमन करता है और रसायन है, मतलब रसायन के रूप में इसका प्रयोग कर सकते हैं। मैं एक ना केस बताता हूँ। एक मेरा जो दोस्त है ना, वह आर्मी में ब्रिगेडियर है। तो उसको क्या हुआ कि 2004 में उसको ना ज़्यादा पढ़ाई कर रहा था वो, जो मतलब आर्मी में जाने के लिए, तो उसको पढ़ाई कर करके कर करके आंखें हमेशा पीली रहती थी और जो आंखों की सिराएं थी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट थी, मतलब बहुत दिखती थी, ऐसा लगता था कि कुछ कुछ ना कुछ तो बीमारी है उसको। तो उसने मेरे से दवाई लिया, तो मैंने उसको त्रिफला गुगुल अपने सर के फार्मेसी से बना के दिया 2004 में। उसने तीन महीना उसका सेवन किया, उसकी आंखें पूरी साफ हो गई, मतलब स्क्लेरा जो एकदम साफ हो गया, जो ऐसे पीला पीला दिख रहा, जॉन्डिस नहीं था उसको, कुछ भी नहीं था, कामला कुछ नहीं था, लेकिन आंखें जो थी एकदम अच्छी हो गई। तो त्रिफला गुगुल जो है ना वो चक्षुष्य भी है, आंखों के लिए भी अच्छी है, इसलिए इसका प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद में यह वायु का शमन करता है, रसायन भी है, इसको अगर कंटिन्यू यूज किया जाए तो कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। दूसरा, बवासीर और भगंदर, ये दोनों व्याधियों में जल्दी हीलिंग करना है, भगंदर में भी शोथ रहता है, उसको भी जल्दी हील करना है, तो इसके लिए त्रिफला गुगुल का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। और दूसरा है कि जब बवासीर हो गया है और मस्से बहुत ज़्यादा फूल गए हैं, मतलब first grade, second grade, third grade, fourth grade में, फोर्थ ग्रेड में भी बहुत ज़्यादा अगर ये हेमोराइड्स हो गए हैं और ड्राई भी है और स्रावी भी है, दोनों कंडीशन में अगर त्रिफला गुगुल को दिया जाए तो बहुत अच्छा फायदा होता है। और इससे क्या होता है कि अगर हम लोगों ने कोई दवाई नहीं दिया और बवासीर हुआ है तो या भगंदर हुआ है तो पेट फूल जाता है, जी मिचलाने लगता है, उल्टी आने लगती है, पेट साफ अच्छे से नहीं होता है, कब्जियत होती रहती है, थोड़ा थोड़ा कभी दस्त होगा, कभी कॉन्स्टिपेशन होगा, पेशेंट हर समय तकलीफ में रहता है, फिजिकली भी तकलीफ में रहता है, मेंटली भी तकलीफ में रहता है। अगर वो ऑपरेशन करा लेता है तब भी उसका पेट साफ नहीं हो पाता है किसी ना किसी वजह से, क्योंकि उसका जो पुरस्सरण क्रिया है वो अच्छे से नहीं हो पाती है। तो ऐसे सारे कंडीशन में अगर त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया जाए तो बहुत अच्छा फायदा होता है।
मेरा एक बी एम एस का क्लासमेट है, वह मुंबई ठाणे में एनोरेक्टल सर्जरी करता है, बहुत फेमस डॉक्टर है, टीवी में भी आता है। तो उसने मुझे यह बताया कि मैं सर्जिकल प्रोसीजर जो, जो भी है वह सारे मॉडर्न के करता हूँ, एलोपैथी का करता हूँ, क्योंकि महाराष्ट्र में अलाउड है सर्जरी करना। तो वह सारे प्रोसीजर बी एम एस होके भी पूरा करने के बाद और फिर त्रिफला गुगुल जरूर देता है पेशेंट को। तो कंटिन्यू तीन चार महीना अगर दिया तो कॉन्स्टिपेशन नहीं होता और हीलिंग जल्दी हो जाती है। और तीन चार महीना इसलिए देना है क्योंकि बॉडी को ऐसे सिखाना है कि रोज का रोज पेट साफ होना चाहिए। और रसायन है त्रिफला जो है वो रसायन ही है। हम लोग र, इसमें रसायन अध्याय में देखे हैं चरक संहिता के कि त्रिफला रसायन की मात्रा में कंटिन्यू भी दे सकते हैं, मतलब उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। बस ये है कि कोई भी हम चूर्ण देते हैं आयुर्वेदिक तो घी का सेवन करना जरूरी है, नहीं तो रुक्षता आ जाती है। तो इसलिए त्रिफला रसायन देते टाइम घृतपान करना बहुत जरूरी होता है। भले आप दो दो तीन तीन चम्मच करिए लेकिन घी जरूर पीजिए। इसके बाद में खूनी बवासीर जो रहता है, मतलब ब्लीडिंग पाइल्स जो रहता है, उसमें स्त्राव होने लगता है, तो आ, उसके जितना ब्लड लॉस होगा उतना वीकनेस आने लगता है, खून की कमी हो जाती है। तो यह क्या करता है, त्रिफला गूगल दे दिया ना तो ब्लीडिंग पाइल्स में हीलिंग जल्दी कर देता है और ब्लीडिंग को रोक देता है। और ना फिर क्या होता है, जो इंटरनल जो ये रहते हैं वेन्स रहते हैं उसको ये सुखा देता है, पूरी तरह से ठीक कर देता है। और, और भी वहां पे जो संप्राप्ति हुई है जो जल्दी से ठीक नहीं हो पा रही है उसको भी ये त्रिफला गुगुल ठीक कर देता है। दूसरा है कि भगंदर रोग में भी अगर दस्त कभी हो रहा है, कभी कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, दर्द बढ़ रहा है, बहुत सारे ओपनिंग हो गए हैं या पाइलोनिडल साइनस हो गया है, तो इसमें क्या होता है कि दर्द बढ़ता है और सर दर्द भी होता है। अपान वायु जो रहती है वो उल्टा जाके और सर में जाके पकड़ लेती है, सर दर्द होता है, सर्दी खांसी होता है, पिंड को द्वेष्टन होता है, मतलब वो जो गैस है वो पैरों में जाएगा और नस पे नस चढ़ने लगता है। ऐसे कंडीशन में भी अगर त्रिफला गूगल का प्रयोग किया जाए तो बहुत अच्छा फायदा होता है और परमानेंट फायदा होता है। अब इसी तरह से त्रिफला गूगल जो है ये शारंगधर संहिता का मैंने बता दिया। अब एक है जो हमारे गुरुजी बता बनाते हैं, हमारे आदरणीय गुरुजी वैद्य समीर जमदग्नि सर बनाते हैं, तो उनके नोट से मैं एक बता रहा हूँ। तो उन्होंने आनुभविक योग बताया है। उसमें क्या है कि त्रिफला ले लेना है, एक एक भाग त्रिफला ले लेना है और तीन भाग गंधक डालना है और फिर गुग्गुल डालना है तीन भाग। फिर क्या करना है कि गंधक को सूक्ष्म करके और कपड़ चूर्ण कर चूर्ण करके और शुद्ध हुआ गंधक ही लेना है। उसमें फिर क्या करना है, त्रिफला डाल देना है, शुद्ध गंधक शुद्ध गंधक एक भाग तीन भाग ले लिया, शुद्ध गुग्गुल ले लिया और त्रिफला एक एक भाग, मतलब तीन भाग ये भी हो गए, समान मात्रा में हो गए। इन सबको मिक्स कर लेना है और एरंड तेल के साथ यूज करना है। एरंड तेल के साथ मिक्स करके और फिर इसकी गोलियां बना देना है और बहुत ज्यादा कूट के फाइन पाउडर करके एरंड तेल डाला हुआ जो त्रिफला गुग्गुल है वह हमारे गुरुजी बनाते हैं। तो इसका उपयोग है वो दो दो गोली सुबह शाम गर्म पानी के साथ लेना है या त्रिफला के काढ़े के साथ लेना है। तो इसका अगर परहेज के साथ प्रयोग किया जाए, मतलब तेल मिर्ची मसाला अभिसंधि पदार्थ नहीं खाया, गुरु पदार्थ नहीं खाया, अग्निमांद्य करने वाले पदार्थ नहीं खाए और टाइम पे सो रहे, टाइम पे जाग रहे, तो दिनचर्या का व्यवस्थित पालन किया तो ना वातशूल में बहुत अच्छा काम करता है, भगंदर में अच्छा काम करता है, शोथ में अच्छा करता है, पूरा सार्वदैहिक शोथ हुआ, एकांक शोथ हुआ, सभी में काम करता है। क्योंकि एरंड तेल है ना, तो एरंड तेल पेट साफ करता है रोज का रोज, तो पूरा बॉडी में जो स्वेलिंग है उसको ये कम कर देता है। फिर अर्श रोग को ठीक करता है, रक्त की विकृति, रक्त दुष्टि के वजह से जो फोड़े फोड़े दाने दाने आए हैं, स्किन में रैशेस हो गए हैं, शीत पित्त हो गया है, उदर्द हो गया है, वो सब में यह एक, क्योंकि ये पेट अच्छे से साफ कर रहा है तो शीत पित्त में भी काम करता है, कुष्ठ में भी काम करता है, हर तरह के स्किन डिसऑर्डर्स में ये काम करता है। और यह ग्रंथोक्त त्रिफला गुगुल जो है उससे ये ज़्यादा मतलब ज़्यादा इफेक्टिव रहता है, क्योंकि इसमें गंधक है, गंधक है तो स्किन के सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा, और एरंड तेल है तो वो क्या करता है, पेट साफ करता है। और यह एकदम बेस्ट रेचक है, दीपन पाचन करता है, वायु का नाशक है, रक्त का शुद्धि करता है, क्योंकि गंधक है, गंधक स्किन डिसऑर्डर और रक्त के प्रॉब्लम्स में बहुत अच्छा काम करता है। और वात रक्त में भी यह जो है बहुत अच्छा काम करता है। कैशोर गुगुल में भी एरंड तेल डाला है और इसमें भी जो हमारे गुरुजी बनाते हैं हम उनसे लेते हैं, तो वह भी वात रक्त का नाश करता है, क्योंकि आ, क्या होता है, एरंड तेल जो है वो अच्छे से पेट साफ करता है, वायु का शमन करता है, रक्तावृत वात या वात रक्त की जो संप्राप्ति है उन सबको ये भंग कर देता है। तो आम वात में भी दे सकते हैं, आम का भी पचन करता है, वायु का अनुलोमन करता है, और कुष्ठ रोग को तो ये ठीक ही करता है। अब मैं अपने सर के नोट से कुछ और इसका प्रयोग बताता हूँ, अलग अलग संस्थानों में इसका कैसे प्रयोग होता है। ये सारा जो नोट्स है ना मैं आप लोगों को देने वाला हूँ, जिससे आप लोगों का प्रैक्टिस और बढ़े। पहले आप लोग मेरा सुनिए कि मैं क्या बता रहा हूँ त्रिफला गुगुल का उपयोग। तो यह क्या है कि त्रिफला गुगुल जो है ना सबसे बेस्ट शोथहर है। कहीं भी बॉडी में स्वेलिंग आया है, स्थानिक स्वेलिंग हो, एक स्थानिक हो, जैसे भगंदर हो गया, फिर उसके बाद में गिलायु शोथ हो, टॉन्सिलाइटिस हो, पैरोटिड ग्लैंड का स्वेलिंग हो, या फिर हाइड्रोसिल हो, या फिर हर्निया हो, कहीं भी जो स्वेलिंग आया है वो स्वेलिंग चीज़ को वहाँ पर क्या होता है, दोष दोष समूर्छना होने की वजह से ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है और इंट्रासेलुलर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड ना इम्बैलेंस हो जाता है और उसकी वजह से उत्सेध होके और फिर वहाँ पे शोथ हो जाता है। तो यह शोथहर है दवाई है, यहाँ यह ना हर तरह का स्वेलिंग को कम कर देता है। फिर वेदना स्थापक है, मतलब ये पेन किलर भी है, मतलब गूगल जो है ना वह खुद ही आ, सबसे बेस्ट पेन किलर होता है। तो ये त्रिफला गुगुल अगर दे दिया जाए तो स्वेलिंग को कम कर देगा। फिर न्यूरॉन्स जो रहते हैं, नर्व्स जो रहते हैं, सॉरी नर्व्स जो रहते हैं उसमें अगर न्यूराइटिस हुआ है, मतलब इन्फ्लेमेशन हुआ है, इन्फ्लेमेटरी चेंजेस उसमें हुए और वहाँ पे इरिटेशन हो रहा है नर्व्स में, तो उसमें यह त्रिफला गुगुल दे दिया तो नर्व्स का जो एंडिंग में न्यूराइटिस हुआ है कोई ना कोई व्रण के वजह से या कोई पैथोलॉजी की वजह से, तो यह वेदना स्थापन करता है, पेन को सबसाइड कर देता है, बहुत अच्छा फायदा करता है। फिर यह व्रण का शोधन करता है, मतलब वुंड का पूरा क्लींजिंग जो बोलते हैं वह इंटरनली क्लीन कर देता है, तो इसलिए व्रण शोधन करता है। फिर यह व्रण का रोपण करता है, मतलब हीलिंग करने लगता है, ग्रैनुलेशन टिश्यू फॉर्म होने लगते हैं और जल्दी जल्दी स्कंदन होके और वो जख्म जो है वो जल्दी जल्दी सूखने लगता है और व्रण का रोपण कर देता है, जल्दी से व्रण सूख जाता है।
उसी तरह से यह जंतुघ्न है, जो भी कोई ये हो गया जंतु वहाँ पे है, बैक्टीरियल इन्फेक्ट इन्फेस्टेशन हो गया है, बैक्टीरिया आ गए हैं, वायरस आ गए हैं, या फिर प्रोटोजोअल इन्फेक्शन है, या अमीबियासिस है, पेट में है, इंटरनली है या एक्सटर्नली, तो उसमें अगर त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया जाए बहुत अच्छा फायदा करता है। अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसी बीमारियां रहती हैं उसमें भी यह जल्दी से अल्सर को हील कर देता है, इसलिए इसका प्रयोग अल्सरेटिव कोलाइटिस, क्रॉन्स डिजीज में करते हैं, बहुत अच्छा फायदा होता है। संग्रहणी रोग में भी इसका प्रयोग करते हैं, बहुत अच्छा फायदा होता है। इसी तरह से संधिवात, ऑस्टियोआर्थराइटिस जब रहता है, ज्वाइंट में पेन हो रहा होता है, हड्डियां घिस गई होती हैं, डिजनरेटिव चेंजेस आ रहे हैं, तो यह अगर हमने त्रिफला गुगुल दिया तो बहुत अच्छा ज्वाइंट्स में जो इन्फ्लेमेशन है उसको ये कम कर दिया। इन्फ्लेमेशन है ज्वाइंट्स में, अर्थराइटिस है, तो इसका मतलब है कि वहाँ पे स्वेलिंग है, शोथ है, तो यहाँ शोथ और सूजन को और पेन को कम करने का काम त्रिफला गुगुल बहुत अच्छा से करता है, इसलिए इसका प्रयोग करना चाहिए। फिर आमवात जैसे कंडीशन है जिसमें रियोमेटाइड अर्थराइटिस में आम और वात दोनों बढ़ा हुआ है और श्लेष्मा स्थान में जाके और फिर ज्वाइंट में पेन कर रहा है और सूजन कर रहा है और वृश्चिक दंशवत वेदना कर रहा है, ऐसे कंडीशन में भी आम का पचन करने वाला कोई दवाई चाहिए, शोथ को कम करने वाला चाहिए, शूल को कम करने वाला चाहिए, वायु का शमन करने वाला दवाई चाहिए, तो उसमें त्रिफला गुगुल जो है अगर युक्तिपूर्वक प्रयोग किया, जैसे महारासनादिक्वात, रासना सप्तकवात, दशमूलारिष्ट, ये सब दवाइयों के साथ अगर दिया या निर्गुंडी के काढ़ा के साथ, इन सब के साथ अगर दिया ना तो बहुत अच्छा फायदा करता है, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। इसलिए आमवात में इसका प्रयोग करिए, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। फिर गंडमाला जो रहता है, ग्वाइटर रहता है, जो थायराइड ग्रंथि का स्वेलिंग आ जाता है या फिर छोटे छोटे गांठ बन जाते हैं, उसमें भी अगर हमने त्रिफला गुगुल दिया तो यह जितना भी स्वेलिंग वगैरह है उसको यह त्रिफला गुगुल लेखन करके शोथ को नष्ट करके शूल को कम करके और सब एकदम ठीक कर देता है। उसी तरह से अपची जो रोग रहता है, गंडमाला और बढ़ जाती है तो वो अपची में कन्वर्ट हो जाती है, उसमें भी यह बहुत अच्छा काम करता है। उसी तरह से चर्म रोग, जितने भी स्किन डिसऑर्डर्स हैं, अब स्किन डिसऑर्डर कुष्ठ रोग में क्या बताया है कि बहुत ज़्यादा क्लेद रहता है स्किन के पास, त्वचा, रक्त, मांस, लसिका, यह चार जो दुष्य रहते हैं वहाँ पे क्लेद बहुत संचित हो जाता है और वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होता है, शोथ होने लगता है और उत्सेद हो जाता है, बाहर ऊपर उठ जाता है और बहुत ज़्यादा क्लेद क्लेद रहता है, धातुओं में शिथिलता, त्वचा, रक्त, मांस, लसिका, ये सब दुष्ट हो जाते हैं। तो यह त्रिफला गुगुल क्लेद को सुखा देता है, क्लेद सूख जाएगा, भ्राजक पित्त का कार्य अच्छा होने लगेगा। तो कुष्ठ रोग, भले वह कापाल कुष्ठ हो, औदुम्बर कुष्ठ हो, मंडल कुष्ठ हो, ऋष्यजीव हो, कांकण कुष्ठ हो, हर तरह के कुष्ठ में अगर त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया जाए बहुत अच्छा फायदा होता है। सेफेस्ट ड्रग है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है और कंटिन्यू ज़्यादा दिन तक भी दिया जा सकता है। हर तरह के स्किन डिसऑर्डर में त्रिफला गुगुल बहुत अच्छा हील करता है। उसी तरह से ग्रंथिक सन्निपात का जो गांठ गांठ रहता है, जैसे एक ग्रंथिक सन्निपात, मतलब तीनों दोषों से उत्पन्न एक ज्वर होता है जिसमें गांठ गांठ आ जाती है, लिम्फ लिम्फ नोड जो रहते हैं ना वो स्वेलिंग आ जाता है सब जगह पूरे बॉडी में। वह क्यों होता है? क्योंकि ना बाहर का जो भी बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन होता है तो बॉडी ना टेम्परेचर बढ़ा देता है और उसकी वजह से क्या होता है, लिम्फ नोड में स्वेलिंग आ जाता है, पूरे बॉडी में सूज जाता है। उसमें अगर हमने, और क्यों सूज जाता है, क्योंकि बाहर के जो भी आए हैं पैथोजेंस आए हैं, वह अंदर का जो डब्ल्यूबीसी है उनके साथ फाइटिंग शुरू शुरू हो रहा होता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि पूरा लिम्फ नोड सूज जाते हैं। उसमें अगर त्रिफला गुगुल दे दिया जाए, त्रिफला गुगुल जो है बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म जो है, डिफेंस सिस्टम जो बॉडी का है उसको ये मजबूत कर देता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि बहुत जल्दी रिकवरी हो जाती है। जो एलोपैथी नहीं कर सकता है वो आयुर्वेद का त्रिफला गुगुल कर सकता है। त्रिफला गुगुल पूरी तरह से सेफेस्ट दवाई है, बहुत बेस्ट एंटीबायोटिक है और हर तरह का लिम्फेडेनोपैथी हुआ रहता है या ग्रंथिक सन्निपात होता है, उस सबको पूरी तरह से ठीक कर देता है। इसको आप लोग प्रयोग करिए, रसायन के मात्रा में भी इसका प्रयोग करेंगे तो आंखों को अच्छा रहता है, बालों के लिए अच्छा होता है, स्किन को अच्छा करता है, स्किन को एकदम अच्छा कर देता है और टॉक्सिन्स को निकालता है, डिटॉक्सिफाई करता है बॉडी को और पेट भी साफ करता है और सारे मल जो हैं शरीर में, मल द्वार, उन सबको ओपन कर देता है और पूरी तरह से जितना भी शोथ है, स्वेलिंग है, सबको ठीक कर देता है। इसलिए ना ये ग्रंथिक सन्निपात के गांठी में बहुत अच्छा काम करता है। फिर उसके बाद में जो बवासीर है, बवासीर में अगर त्रिफला गुगुल ले लिया और आपने उसका लेप लगा दिया बवासीर के मस्सों पे, तो वह उसको जल्दी से हील कर देगा। इंटरनली भी देंगे तो उसमें भी बवासीर के मस्सों को सुखा देता है, बहुत अच्छा काम करता है। इसमें इसको सेवन करने से जो व्रण में दुर्गंध आ रही है, स्त्राव हो रहा है, कृमि है, छोटे छोटे जंतु आ गए हैं और पेट में भी कीड़े हैं, वह भी नष्ट कर देता है। या कृमिघ्न भी है, क्लेद को भी दूर करता है, दुर्गंध को भी दूर करता है, स्त्राव पाक सबको ठीक करता है। इसलिए त्रिफला गुगुल का प्रयोग हर तरह के व्रण में करने से फायदा होता है। फिर व्रण पे अगर त्रिफला गुगुल को थोड़ा सा जला दिया, जैसे आपने कोयला लिया या फिर कोई वनस्पति जला के और उसमें त्रिफला गुगुल डाल दिया और उसका धूपन किया, तो व्रण के ऊपर धूपन जो बताया है सुश्रुत संहिता में, उससे बहुत अच्छा फायदा होता है। योनि धूपन किया तो आफ्टर डिलीवरी अगर थोड़ा सा वो धुआं मिला तो वो एंटीबायोटिक का कार्य करेगा, बहुत अच्छा धूपन द्रव्य है। उसी तरह से घर में दुर्गंध आ रही है और कृमि वगैरह उत्पन्न हो गए हैं, वो जो बोलते हैं कि बहुत छोटे छोटे ऐसे कीड़े कीड़े आ गए हैं, उसमें भी अगर त्रिफला गुगुल का आप लोग ने कोयले पे डाल के, जलते हुए कोयले पे डाल दिया और ऐसे धुआं लगाया तो वो ना घर के कृमि भी मर जाते हैं और घर की दुर्गंधी भी दूर हो जाती है। मतलब बहुत अच्छा यह फायदा करता है। और अगर दांतों में पायरिया हो गया है, गम्स में इन्फ्लेमेशन होने की वजह से बहुत ज़्यादा स्वेलिंग होके ब्लड आ रहा है, दांते हिल रहे हैं, तो ऐसे कंडीशन में अगर त्रिफला गुगुल का सेवन कराया जाए तो त्रिफला गुगुल जो है ना वो पायरिया का सारा संप्राप्ति को ठीक कर देता है। और फिर क्या होता है, गम्स जो रहते हैं मजबूत हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि इन्फ्लेमेशन को ठीक करता है, क्लेद को दूर कर रहा है, वहाँ दांतों को मजबूत कर रहा है। त्रिफला कषाय रसात्मक है तो वह जल्दी हील कर देता है, एंटीबायोटिक है तो पायरिया में अच्छा करता है। और फिर अगर मुंह से दुर्गंध आ रही है, बहुत ज़्यादा स्मेल आ रहा है, तो उसमें भी त्रिफला गुगुल का प्रयोग बहुत अच्छा काम करता है।
और अगर त्रिफला गुगुल को आपने काढ़ा मतलब त्रिफला के काढ़ा में मिक्स करके और मुंह में गंडूष धारण कराया तो उससे भी ना दांते दांत जो है वो मजबूत हो जाते हैं, गम्स मजबूत हो जाते हैं। त्रिफला गुगुल का इस तरह से भी हमारे गुरुजी प्रयोग करवाते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। आप लोग भी करिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। फिर उसके बाद में जो नर्वस सिस्टम है, नर्वस सिस्टम में त्रिफला गुगुल कैसा काम करता है, तो ये वायु का शमन करता है, वेदना स्थापक है, पेन किलर है, बहुत अच्छा पेन किलर है, बल्य है, मतलब सारे नर्व्स को ताकत देता है, मांस धातु को ताकत देता है, फिर रस धातु को ताकत देता है। बल्ले का मतलब है कि सारे धातुओं को ताकत देता है। फिर उसके बाद में वात वाहिनियां जो हैं नर्व्स, उनको भी ताकत देता है, मस्तिष्क को भी ताकत देता है। जो लोग रहते हैं जो मन से कमजोर हो गए रहते हैं, ज़्यादा सोच विचार नहीं कर पाते हैं, मन में बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव मोड में रहते हैं, उनको अगर त्रिफला गुगुल को हमने ब्राह्मी घृत के साथ दिया या ब्राह्मी प्राश के साथ दिया या फिर मेध्य रसायन के साथ दिया तो माइंड को ताकत आ जाती है। इतना अच्छा यह माइंड पे भी काम करता है। उसी तरह से नाड़ी शूल हो रहे हैं, उसके बाद में संधिवात हो रहा है, आमवात हो रहा है, ग्रदसी वात है, साइटिका का पेन हो रहा है, तो उसमें हमने अगर त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया तो यह ग्रदसी वात में जो भी संप्राप्ति हुई है उसको ये कम कर देगा। बस्ती वगैरह तो देना ही है, लेकिन पेन किलर टैबलेट के रूप में अगर हमने त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया तो बहुत अच्छा फायदा करता है। फिर अर्दित रोग जो रहता है तो वह भी कैसा फेशियल पैरालिसिस रहता है, तो उसमें भी विरेचन चाहिए होता है, वायु की गति को अनुलोमन अनुलोमन करने वाला चाहिए। और माइल्ड लैक्सेटिव के रूप में अगर इसको त्रिफला गुगुल को प्रयोग किया, अर्दित की संप्राप्ति भंग होने लगती है। पक्षाघात में भी बोला है सहस्न विरेचनम, तो घृतपान करा के अगर इसका प्रयोग किया जाए तो अच्छे से विरेचन होता है। और जरूरी नहीं है कि पक्षाघात में बहुत तीक्ष्ण विरेचन दिया जाए, मृदु विरेचन भी दे सकते हैं, तो यह पित्त को निकालता है और पक्षाघात की संप्राप्ति को ठीक कर देता है। उसी तरह से वातरक्त की बीमारी रहती है जिसमें रक्त और वायु इसका ना आवरण रहता है एक दूसरे पे, उसकी वजह से क्या हो रहता है कि पैर की उंगलियां जो रहती हैं वहां पे रक्त संचित रहता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है, गाउटी अर्थराइटिस जिसको बोलते हैं। उसमें भी अगर त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया जाए तो यह वातरक्त की संप्राप्ति को ठीक करके रक्त को शुद्ध कर देता है, इन्फ्लेमेशन को ठीक कर देता है, और तीन चार महीना अगर दे दिया तो पेशेंट बहुत जल्दी रिकवरी करता है। हर समय केवल कैशोर गुगुल और गुड़ूची पे ही डिपेंडेंट मत रहिए, अलग अलग दवाइयों का भी प्रयोग करके देखिए, बहुत अच्छा फायदा होता है। भले आप उसको अनुपान के रूप में त्रिफला गुगुल को गुड़ूची क्वाथ के साथ दे सकते हैं, लेकिन हमारे पास ना हर बीमारी के पास हमारे के लिए आ, मतलब दवाइयों का फिफ्टी सिक्सटी टाइप का अल्टरनेटिव मेडिसिन रहना चाहिए। हम लोग को ऐसे युक्ति लगा के उसका प्रयोग करते हुए आ, आना चाहिए, क्योंकि कभी कभी अगर कैशोर गुगुल नहीं होगा तो आप क्या पेशेंट को भगा देंगे क्या कि मेरे पास कैशोर गुगुल नहीं है, वातरक्त कैसे ठीक करूँ? आप वहाँ पे त्रिफला गुगुल यूज करके देखिए, पेशेंट को बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से ऐसा बताया है वाग्भट उत्तर तंत्र में, फोर्टी नंबर का जो चैप्टर है उत्तर तंत्र का, उसमें फिफ्टी सिक्स नंबर का श्लोक है, उसमें ऐसा बोला है कि त्रिफला गुगुर वर्णे, त्रिफला गुगुल वर्णे, व्रण रोग में सबसे बेस्ट अगर दवाई है, जो भी जख्म में सबसे बेस्ट दवाई है वो तो त्रिफला गुगुल ही है। ये वाग्भट जी बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ। अष्टांग हृदय जिन्होंने लिखा है, इतने बड़े दिव्य ऋषि थे, उन्होंने बोला है कि व्रण में इसको देने से बहुत अच्छा काम होता है। तो फिर हम लोग को तो इसका प्रयोग करना ही चाहिए। सब चीज़ दिया हुआ है आयुर्वेद में, लेकिन हमें पता नहीं होता कि हमको कहाँ कब कैसे यूज़ करना है। और जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ ना, बता रहा हूँ, यह आपको कॉलेज में कोई नहीं बताएगा, आपकी किताबों में नहीं होगा। यह जो मैं बता रहा हूँ ये मैंने अपने गुरुजी लोगों से सीखा है, गुरुजी लोगों के गुरुजी ने बताया, उनके गुरुजी ने बताया। तो ये 500 साल पुरा, पुराना सब परंपरा से आ रहा है। जो आयुर्वेद आ रहे हैं ना, ये बहुत सारे पारंपरिक वैद्यों के अनुभव है। वह नोट्स मेरे पास है, मैं आप लोग को भी दूंगा, आप लोग भी आगे परंपरा बढ़ाइए और यह सब चीज़ सीखिए। इसके बाद में पाचन संस्थान में काम का, क्या आता है, डाइजेस्टिव सिस्टम जो रहता है ना, अब ये त्रिफला गूगल जो है वह कषाय रसात्मक रहता है, कटु तिक्त रसात्मक रहता है। तो कटु और तिक्त रसात्मक है, इसलिए ना बहुत अच्छा दीपन और पाचन करता है, वायु का अनुलोमन करता है, पेट साफ होता है, तो उसकी वजह से भूख बहुत अच्छी लगती है। और आम संचिति है, आम का पचन होता है, और यह क्या करता है कि अनुलोमन करता है, बहुत वायु का अनुलोमन करेगा तो त्रिफला गुगुल से अपने आप पेट साफ होने की वजह से क्या होगा, भूख बहुत अच्छी लगती है, पेट पूरा हल्का हो जाता है, तो इसलिए इसको देने से बहुत फायदा होता है। दूसरा है कि ये यकृत का उत्तेजना देता है। यकृत से अगर पित्त नहीं निकल पा रहा है कोई ना कोई वजह से, और वहाँ लीवर अगर अच्छा है तो हमारा पाचन क्रिया अच्छी होगी। अगर यकृत की उत्तेजना मिलती है तो यह यकृत पाचक पित्त का स्राव अच्छे करने लगता है, अग्नि को प्रदीप्त हो जाता है, तो इसलिए ना इसको लीवर डिसऑर्डर्स में भी देने से फायदा होता है। फिर अग्निमांद्य होता है, फिर अर्श की व्याधि होती है, बवासीर होता है, कृमि होते हैं, ये सभी को ना त्रिफला गुगुल जो है वो पूरी तरह से अच्छा काम करता है। कृमिघ्न गण के काढ़ा के साथ, जैसे करंज हो गया, विडंग हो गया, बहुत सारे पलाश बीज हो गया, उसके साथ में अगर हमने इसको दिया, या कंपिलक हो गया, उसके साथ में अगर त्रिफला गुगुल दिया, तो ये क्या करेगा, कृमियों को मार देगा और अच्छे से पेट साफ कर देगा, कृमि को फिर उत्पन्न ही नहीं होने देता है। और क्लेद भी, अब कृमि क्यों होते हैं, क्योंकि बॉडी में क्लेद होता है और क्लेद में कृमि उत्पन्न हो जाते हैं, और पुरुषज कृमि, कफज कृमि, फिर उसके बाद में अलग अलग जो कृमि रहते हैं, स्वेदज कृमि, वह सब उत्पत्ति क्लेद की वजह से होती है। तो ये क्लेद को ही नहीं रहने देता, पेट साफ कर देता है, शरीर से ज़्यादा ज़्यादा जो एक्स्ट्रा क्लेद है उसको निकाल देगा, तो कृमि फिर से उत्पन्न ही नहीं होंगे। और इसमें कृमिघ्न गण के काढ़ा के संग देना चाहिए, पेट भी साफ करेगा, कृमि को निकाल भी देगा, इसलिए इसका प्रयोग होता है। अर्श में क्या होता है, अग्नि अग्निमंद रहता है और मल की संचिति रहती है, ये संप्राप्ति रहती है, तो इसमें ये क्या करता है, अर्श में पेट साफ रोज का रोज करता है और ना अग्निमंदता जो है उसको ठीक कर देता है, भूख बढ़ा देता है। तो और बवासीर में वहाँ पे जो ब्लड है, रेक्टल वेन्स जो है वह डायलेटेड हुए हैं, उसको भी ये सुखा देता है, इसलिए अशोक ने भी बताया।
उसी तरह से अगर मुंह में छाले पड़े हैं बहुत ज़्यादा, तो इसको क्या करना है कि त्रिफला गुगुल को हमें त्रिफला के काढ़े में डिजोल्व करके और मुंह में धारण करना है। तो ये क्या करेगा कि अल्सरेशन को हील कर देता है। कषाय रसात्मक है और गुगुल है तो वह क्या करेगा कि हील कर देगा। इसलिए आप लोग कवल धारण करिए या गंडूष करिए, एकदम रात को किया तो सुबह तक पूरा हील हो जाता है। इतना फास्ट कोई काम नहीं करेगा जितना त्रिफला गुगुल करता है। त्रिफला का काढ़ा बना दीजिए थोड़ा सा और त्रिफला गुगुल मिक्स करके और मुंह में धारण कराइए, तो अल्सरेशन पूरी तरह से ठीक होता है, इतना अच्छा ठीक होता है। और त्रिफला गुगुल अगर पेट में जा रहा है उसको अंदर भी ले सकते हैं, तो वह पेट साफ करेगा, सारा हीट निकाल देगा। हीट निकल जाएगा तो अपने मुंह का अल्सर ठीक हो जाएगा, पेशेंट बहुत खुश हो जाते हैं। अब हम सर्कुलेटरी सिस्टम देखते हैं, रक्तवह संस्थान, इसमें त्रिफला गुगुल कैसे काम करता है। तो ये त्रिफला गुगुल जो है वो हृदय के लिए हृदय है, हृदय को ताकत देता है। फिर रक्त कण आरबीसी का अच्छा प्रोडक्शन करता है, क्योंकि त्रिफला है इसमें, गुगुल भी है, तो ये ना आरबीसी रेड ब्लड सेल को अच्छा बनाता है। एमसीवी का प्रॉब्लम रहता है, कम ज़्यादा रहता है, एमसीएचसी जो रहता है वो कम ज़्यादा रहता है। फिर और भी जो मोनोफिल्स बढ़े हैं, बेसोफिल बढ़े हैं, एरिथ्रोसाइट बढ़े हैं, जितने भी ये पैथोलॉजी पैथोलॉजिकल रिपोर्ट्स में इम्बैलेंस रहता है, उन सब में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। प्लेटलेट कम है तो उसमें भी त्रिफला गुगुल अगर दे दिया जाए गुड़ुची सत्व के साथ तो बहुत अच्छा ये काम कर देगा। फिर श्वेत कण वर्धक डब्ल्यूबीसी को अच्छा बनाता है, डब्ल्यूबीसी का काउंट अच्छा करता है। फिर प्लेटलेट्स को अच्छा करता है, रक्त का प्रसादन करता है, रक्त में जितना भी टॉक्सिन्स है उसको निकाल देगा और रक्त को साफ कर देगा। तो इसको महामंजिष्ठादि क्वाथ के साथ दे सकते हैं, गंधक रसायन के साथ दे सकते हैं, या ताप्यादि लौह के साथ दे सकते हैं। उसके साथ अनुपान के साथ अगर दे देंगे तो बहुत अच्छा फायदा करेगा। अगर ना कोरोनरी थ्रोम्बोसिस हुआ है, मतलब कोरोनरी आर्टरी में पूरा थ्रोम्बोस्ड हो गया है, चोकअप हो गया है, या फिर पांडु रोग हो गया है, उन सब में भी ये क्या करता है, लेखन कार्य करता है। त्रिफला जो है वो लेखन द्रव्य है और गुगुल भी लेखन द्रव्य है, तो वो क्या करेगा, थ्रोम्बोस जो हो गया है ना उसको भी ये लेखन करके निकाल देगा, साफ कर देगा और वहां से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा कर देगा। तो कोरोनरी हार्ट ब्लॉकेजेस में अगर हमने पूरी तरह से मंड पे और युष पे रखा पेशेंट को और त्रिफला गुगुल दिया तो पेशेंट को बहुत अच्छा रिकवरी हो जाता है। दूसरी तरह से पांडु रोग में भी बहुत अच्छा करता है, रसव स्रोतस को अच्छा कर देता है, स्रोतस का अवरोध है उसको ठीक कर देता है, रक्तव स्रोतस को अच्छा करता है, तो एच बी अच्छा बनने लगता है और पेशेंट का पांडु रोग जो है वो ठीक हो जाता है। फिर सूज में काम करता है, गंडमाला, अपची, ग्रंथि, श्लीपद में अच्छा काम करता है। श्लीपद में क्या होता है कि ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो रहा होता है, पैर सूजा हुआ रहता है, हाथी पाव की तरह सूजा हुआ रहता है, उसमें भी अगर हमने श्लीपद रोग में भी त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया तो एंटी इंफ्लेमेटरी तो है ही, शोथ को दूर करता ही है, सूजन को दूर करता है, क्लेद को दूर करता है, पैर एकदम एकदम क्लीन हो जाता है, पैर एकदम ठीक हो जाता है, पूरा सूजन उतर जाता है। तीन महीना से छह महीना तक देना पड़ता है, एकदम पेशेंट ठीक हो जाता है। तो ये आपके पास बहुत दिव्य दवाई है त्रिफला गुगुल का प्रयोग आप लोग करिए प्रैक्टिस में, हर तरह का स्वेलिंग को ये ठीक कर देता है।
फिर उसके बाद में रक्त में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी को बढ़ा रहे तो रक्त में ताकत आ जाती है, तो पेशेंट का जो ये है स्टेमिना, स्ट्रेंथ, पावर वो एकदम बढ़ जाता है। इसलिए त्रिफला गुगुल का प्रयोग जब रक्त की कमी है तब करने से बहुत ज़्यादा फायदा होता है और इसलिए बल्य है, जीवनीय है। उसके बाद में श्वसन संस्थान में हम देखते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम में त्रिफला गुगुल, तो ये कफ का निस्सारक है। जो भी कफ जमा हुआ है, काश श्वास व्याधि में, हिक्का में भी कफ जमा हुआ रहता है, उसमें भी ये कफ का निस्सारक रहता है। और दूसरा क्या है कि यह संधान करता है, जहाँ भी डैमेज हो गया, जैसे ब्रोंकिएक्टेसिस जैसे है, ब्रोंकियल अस्थमा है, उसमें ना बहुत ज़्यादा छिल जाता है, खांस खांस के सांस फूलने लगता है, तो ना बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर जख्म हो जाता है, तो यह हील करता है, कफ को भी पतला कर देता है, रक्त वाहिनी जो संकुचित हुई है उसको ये ठीक कर देता है, रक्त श्वास वाहिनियाँ जो रहती हैं श्वास नलिका की, उनको हील कर देता है और उनका जो सांस लेने में आने जाने में जो प्रॉब्लम हो रही है उसको ठीक करता है। तो उसका अनुपान क्या होना चाहिए, तो कंटकारी घृत होना चाहिए, भरंग्यादि घृत होना चाहिए, तांबुल लेहम होना चाहिए। तांबुल लेहम मतलब पान का पत्ता, कपूर और गुड़, इसे अवलेह बनाया जाता है, उसके साथ में अगर दे देंगे तो बहुत अच्छा फायदा करेगा। या फिर श्वास कुठार रस के साथ त्रिफला गुगुल दे दीजिए तो श्वास की जो गति है वह एकदम अच्छी होती है। या फिर श्वास का चिंतामणि रस दे दीजिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। या सबसे अच्छा है कि श्वास कास की व्याधि है तो तुलसी का पत्ता लाइए, उसका काढ़ा बनाइए, या पंचांग लेके आइए उसका काढ़ा बनाइए और तुलसी के साथ में अगर इसको दे दिया त्रिफला गुगुल तो श्वास कास व्याधि को बहुत अच्छा करता है। और ये कंटिन्यू भी लिए लिया तो पेशेंट ना हर समय अच्छा ही रहता है। क्या क्या होता है श्वास कास में, क्या होता है कि बादल आ जाते हैं, बारिश होने लगती है तो श्वास का वेग बढ़ जाता है, या रात्रि में ठंडी में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उसमें त्रिफला गुगुल को लेके तुलसी के क्वाथ के साथ अगर दे दिया जाए ना, बहुत अच्छा फायदा होता है, पेशेंट को वो तकलीफ ही नहीं बढ़ेगी। अगर हमने उसको पेशेंट को स्टेबल रखा हर समय तो पेशेंट ठीक ही हो जाता है। इसलिए इसको रसायन के रूप में देने से फायदा होता है। ये संधान भी करता है, सुगंधित भी रहता है, कृमिघ्न भी रहता है, कफ की दुर्गंध को भी दूर करता है, जीर्ण कास मतलब पुराना वाला जो खांसी है, ड्राई कफ है, उसको भी ये ठीक करता है। जीर्ण श्वास रहा, बहुत पुराना श्वास रोग है, उसमें भी अगर हमने इसको कंटकारी घृत के साथ दे दिया या नॉर्मल घी के साथ इसका सेवन कराए तो त्रिफला गुगुल जो है ना वह श्वास का सब प्रॉब्लम को ठीक कर देता है। और क्या दे सकते हैं, तो त्रिफला गुगुल ले लीजिए, प्लस अडुलसा ले लीजिए, वासा प्लस पिपली ले लीजिए, हनी ले लीजिए और घी ले लीजिए विषम मात्रा में, इससे कफ पतला हो जाता है। और जो वासा है वह बहुत अच्छा रक्त, ये श्वास श्वास नलिकाएं रहती हैं, श्वास वाहिनियां रहती हैं, उसको ये अच्छा करता है। ब्रोंकियल्स और एल्वियोलाइज जो रहते हैं उसको ये अच्छा कर देता है। इसलिए त्रिफला गुगुल को अडुलसा के साथ, पिपली के साथ, मधु और घी के साथ देने से बहुत अच्छा फायदा होता है, श्वास का व्याधि पूरी तरह से ठीक हो जाता है। इसी तरह से अगर मूत्रवह संस्थान यूरिनरी सिस्टम में कोई प्रॉब्लम है, जैसे अश्मरी है, तो त्रिफला गुगुल जो है ना, अगर हमने ये दे दिया, जो गुगुल है ना वो खुद ही भेदन कार्य करता है। और अगर हमने बद्राश्म चूर्ण या हजरल यहूद भस्म के साथ में त्रिफला गुगुल का सेवन करा दिया तो ये क्या करेगा कि अश्मरी को भेदन कर देगा, फिर वहां पे जो जख्म वगैरह हो गया उसको ठीक कर देगा, नेफ्रॉन्स को ताकत दे देगा, हाइड्रोनेफ्रोसिस है तो उसको ये ठीक कर देगा। और गुगुल खुद ही मूत्रल भी रहता है, तो इसलिए त्रिफला गुगुल देने से अगर हमने वो अश्मरी भेदन द्रव्य के साथ या अश्मरी भेदन घृत के साथ इसका सेवन कराया, पूरी तरह से फायदा हो जाता है। तो मूत्र कृच्छता भी ठीक हो जाती है। कभी कभी पोए में रहता है जिसमें मतलब यूरिन करते टाइम थोड़ा एल्बुमिन आता है, थोड़ा प्रोटीन आता है, उसमें भी पैथोलॉजी ऐसी रहती है कि नेफ्रॉन्स में बहुत ज़्यादा ना सड़न हो जाए हो जाती है, नेफ्रॉन्स सड़ जाते हैं और प्रोटीन्स जो रहते हैं वो ऐसे ही पास होते जाते हैं। उन सब पोए में, में भी अगर हमने त्रिफला गुगुल का प्रयोग किया, बहुत अच्छा एंटीबायोटिक का काम करता है, किडनीज के भी सारे नेफ्रॉन्स को ताकत दे देता है और इससे अश्मरी भी टूट जाता है, यूरिन बहुत अच्छा से होने लगता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में स्वच्छ होने लगता है। इसलिए इसको देने से मूत्रवह संस्थान में बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से प्रजनन संस्थान, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में त्रिफला गुगुल का रोल, तो यह बहुत अच्छा कामोत्तेजक है, काम की उत्तेजना देता है। और उसके बाद में आर्तव जनन है त्रिफला गुगुल, जिसको भी मैंने दिया अपने प्रैक्टिस में, जिसको मेंसेस नहीं आ रहे थे, इरेगुलर मेंसेस आते थे, फिर उसके बाद में डिसमेनोरिया हो रहा था या एमेनोरिया हो रहा था, मतलब इरेगुलर मेंसेस आते थे, कभी भी मेंसेस आते थे, वाइट डिस्चार्ज हो रहा था, जो भी ये प्रॉब्लम हो रही थी ना, उसमें त्रिफला गुगुल को मैंने कुमारी आसव के साथ, कभी अशोका रिश के साथ, कभी दशमूला रिश के साथ, कभी वैद्यनाथ का सुंदरी कल्प आता है उसके साथ, अलग अलग अनुपान के साथ मैंने यूज करके देखा। हर प्रॉब्लम में त्रिफला गुगुल का बहुत अच्छा रोल रहता है। मेंसेस अच्छे आने लगते हैं, वाइट डिस्चार्ज भी ठीक हो जाता है, मेंसेस रेगुलर हो जाते हैं। कभी कभी मैंने फल घृत के साथ इसका यूज़ किया तो उसमें भी गर्भाशय को ताकत मिल जाता है। गर्भाशय में व्रण हो गया है, एंडोमेट्रियम में कुछ ना कुछ जख्म हो गया है, या कोई भी चीज़ का पैथोलॉजी है, उन सब में भी मैंने अलग अलग जगह पे इसका प्रयोग किया। प्रजनन स्थान में, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में त्रिफला गुगुल बहुत अच्छा काम करता है, वाइट डिस्चार्ज को भी ठीक कर देता है। और यह क्या है कि पुरुषों में दे दिया तो वृक्ष है, शुक्र बढ़ाता है, और पुरुषों का जो वंध्यत्व रहता है, मतलब मेल इनफर्टिलिटी, उसमें भी अच्छा काम करता है। क्योंकि कभी कभी क्या रहता है कि जो ये जो वास्ट डिफरेंस रहता है, सेमिनल वेसिकल्स रहते हैं, उसमें स्वेलिंग आई रहती है, टेस्टिकल्स जो रहते हैं ना, वहाँ पे जो शुक्रवाहिनियाँ रहती है उसमें सूजन आई रहती है, पेन हो रहा होता है, जख्म हुआ रहता है अंदर ही अंदर, उसकी वजह से मेल इनफर्टिलिटी इनफर्टिलिटी रहती है, उसमें भी यह काम करता है। वेरिकोसिल जैसी प्रॉब्लम रहती है ना, तो उसमें क्या रहता है कि वो जो ट्विस्टिंग है उसको तो ठीक नहीं करेगा, लेकिन जो स्वेलिंग आई रहती है वेरिकोसिल में, उसको त्रिफला गुगुल से ठीक किया जा सकता है। और फिर शुक्र की दुर्बलता रहती है, मोटिलिटी काउंट कम रहता है, या क्लैब्यता रहती है, मतलब आ, मैथुन की इच्छा नहीं होती है या कष्टार्तव रहता है, डिसमेनोरिया रहता है, बहुत पेनफुल मेंसेस होते हैं। अब मेंसेस आने के पाँच दिन पहले ही पेट दर्द होने लगता है, लोअर एब्डोमिनल पेन होता है, कमर दर्द होने लगता है, मूड स्विंग होने लगता है। तो यह क्या करता है कि स्त्रोतरोध को दूर कर देता है और मेंसेस को, क्योंकि आर्तव जनन भी है और रक्त आरबीसीज को भी अच्छा बना रहा है, डब्ल्यूबीसीज को भी अच्छा बना रहा है, जख्म को भी भर रहा है, वायु का अनुलोमन भी कर रहा है। तो इसीलिए ना त्रिफला गुगुल को अगर हमने यूज किया डिसमेनोरिया में, आप लोग देखे देखिए, आप लोग बोलेंगे इसके फैन हो जाएंगे, इतना अच्छा दवाई है। कष्टार्तव में अच्छा काम करता है। फिर वाइट डिस्चार्ज है, उसमें भी इन्फ्लेमेशन हुआ रहता है स्थानिक, वो इन्फ्लेमेशन को भी ठीक कर देता है, तो वाइट डिस्चार्ज में भी बहुत अच्छा काम करता है। फिर यह पूरे शरीर में रसायन का कार्य करता है, बल्य कार्य करता है। और जो नया त्रिफला गुगुल बना है वह हम लोग दुर्बलता में और जो लोग कमजोर हैं, पतले हैं, उसमें नया त्रिफला गुगुल काम करता है। जो पुराना त्रिफला गुगुल है उसको हम मोटे लोगों में, मतलब मेदो रोगी में और प्रमेह रोगी में यूज करते हैं। तो यह हमेशा याद रखिए, नया नया जो बन के आया है त्रिफला गुगुल उसको पतले में और बहुत दुर्बल लोगों में देने से उसका हेल्थ अच्छा होगा। जो पुराना है, एक साल से पुराना त्रिफला गुगुल है, वह अगर हम देंगे तो प्रमेह रोग में और मेदो रोग में बहुत अच्छा काम करता है। फिर मेदो रोग और वात कफात्मक जितनी भी संप्राप्ति है या वातज रोग है जिसमें जॉइंट पेन वगैरह हो रहा है, उन सब में ये बहुत अच्छा काम करता है। और यह क्या करता है कि आ, हम लोग ना ऐसे पढ़ते हैं मॉडर्न साइंस में कि हम लोग खाना खाते हैं तो तेल और घी, उसका फैट मेटाबॉलिज्म होता है। अगर वह इम्बैलेंस हो गया तो क्या होगा कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, लिपिड प्रोफाइल में ऐसे दिखने लगता है, हाई वैल्यू हो जाती है। तो वो लोग एंटी कोलेस्ट्रॉल दवाइयाँ देते हैं, कोलेस्ट्रॉल की दवाई देते हैं। तो यह जब देते हैं ना तो यह तेल और घी का पचन क्रिया जो है वो लीवर में वो अच्छा कर देता है, फैट मेटाबॉलिज्म को ये बैलेंस कर देता है और जो विकृत एलडीएल बढ़ा हुआ है उसको भी ये ठीक कर देता है, कोलेस्ट्रॉल को कम कर देता है। तीन महीना अगर त्रिफला गुगुल दे दिया तो पूरी तरह से कोलेस्ट्रॉल जो बढ़ा हुआ है, लिपिड प्रोफाइल इम्बैलेंस है, वो पूरी तरह से ठीक कर देगा और एचडीएल को बढ़ा देगा, एलडीएल को कम कर देगा, कोलेस्ट्रॉल अच्छा कर देगा। तो आर्थेरोस्क्लेरोसिस जैसी बीमारियां हैं उन सबको ये ठीक कर देता है। और दूसरा यह है कि विषम ज्वर में, विषम ज्वर में भी अगर इसका प्रयोग किया जाए तो बहुत अच्छा फायदा करता है। उसके बाद में यह बता रहे हैं कि जब त्रिफला गुगुल का सेवन कर रहे हैं तो खट्टी चीजें नहीं खाना है, जैसे विनेगर हो गया, फिर सॉस हो गया, टोमेटो केचप हो गया, यह सब नहीं खाना है। तीक्ष्ण मद्य का सेवन नहीं करना है, मतलब बहुत ज़्यादा शराब नहीं पीना है। अगर ऐसा करेंगे तभी रिजल्ट आएगा, अगर ये परहेज नहीं पाल रहे हैं तो रिजल्ट नहीं आएगा। फिर अजीर्ण नहीं होना चाहिए, भूख लगने पर ही खाना खाना है, बिना भूख के खाना नहीं खाना। फिर त्रिफला गुगुल का सेवन कर रहे हैं तो ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे, मैथुन का त्याग कर देना है, तब ये ज़्यादा फायदा करेगा। बहुत ज़्यादा हैवी एक्सरसाइजेज नहीं करना है, धूप में ज़्यादा नहीं घूमना है और बहुत ज़्यादा क्रोध नहीं करना है, ईर्ष्या द्वेष ये सब नहीं करना है। अगर अच्छा रिजल्ट चाहिए तो त्रिफला गुगुल के साथ में और दिनचर्या का पालन करना है, ब्राह्म मुहूर्त में उठना है, रात्रिचर्या में टाइम पे सो जाना है, मन को शांत रखना है, यह सब अगर करेंगे तो त्रिफला गुगुल का बहुत बहुत अच्छा फायदा होता है। और दूसरा है कि अगर इसका बहुत सारा अच्छा अच्छा चीज़ बता दिया कि ये त्रिफला गूगल ये है वो है, इतना अच्छा काम करता है, लेकिन इसका साइड इफेक्ट भी होता है। यह साइड इफेक्ट आप लोग को कोई बुक में नहीं मिलेगा, मेरे सर के नोट्स में है, मेरे सर ने देखा है, इसलिए मैं और मुझे भी मिला है, तो मैं वो अनुभव बता रहा हूँ। इसका अगर अतियोग हो गया या मिथ्या योग हो गया, बहुत ज़्यादा इसको ओवरडोज में दे दिया, तो इससे ना यकृत और फुफ्फुस जो रहता है, लीवर और लंग्स, उसमें विकृति आ सकती है। अगर ज़्यादा मात्रा में दिया, ये रुक्षता पैदा करेगा और लीवर को ये प्रॉब्लम कर सकता है। दूसरा, अभी ये बात कोई नहीं बताता आप लोगों को, अगर अतियोग किया तो आंखों के आगे अंधेरा भी छा सकता है, मुंह मुख शोष जो रहता है वह कर सकता है, क्लैब्यता कर सकता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर यूज किया तो रुक्षता बढ़ेगी, जो आरोग्यवर्धिनी का साइड इफेक्ट है वो इसका भी है। फिर उसके बाद में कृशता कर देता है, इंसान को पतला कर देगा, क्योंकि यह मेदो रोग में दिया जाता है वेट लॉस के लिए, तो ये बहुत ज़्यादा मात्रा में दिया जाता है तो इंसान बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। फिर बहुत ज़्यादा त्रिफला गुगुल दिया गया, जैसे दस दस गोली दे दिया, तो ये मूर्छा भी ला सकता है, धातुओं में शिथिलता कर सकता है, रुक्षता उत्पन्न कर देता है। इसीलिए ना बहुत ज़्यादा मात्रा में बहुत ज़्यादा मात्रा में त्रिफला गुगुल का प्रयोग नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट कर सकता है। फिर यह त्रिफला गुगुल है, ये उत्तम कफग्न है, वातग्न है, वात का शमन करता है, कफ का शमन करता है, पित्त का शोधन करता है और तीनों दोषों का शमन करता है। और इसमें कौन से धातु पे काम करता है, तो मांस धातु और मेद धातु पे काम करता है और बृहण कार्य करता है। पुराना जो रहता है त्रिफला गुगुल वह लेखन कार्य करता है, ये बात हमेशा याद रखिए। पुराना त्रिफला गुगुल, एक साल पुराना त्रिफला गुगुल लेखन कार्य करता है, तो मेद जो बढ़ा हुआ है उसको ये कम कर देता है। फिर अस्थि का संधान कर, करता है, जहाँ भी फ्रैक्चर वगैरह है उसको ये संधान करता है। शुक्र में अगर देखें तो ये वृक्ष कार्य करता है। रसायन में करेंगे तो यह मेद का कर्षण करता है, तो मोटे लोग में त्रिफला गुगुल देने से फायदा होता है। पुरुष में देखेंगे तो ये पेट साफ करता है। मूत्र में देखेंगे तो अश्मरी को भी ठीक करता है और मूत्रल भी रहता है, मतलब यूरिन को अच्छे से क्लियर करता है। उसके बाद में त्रिफला गुगुल जो है वो तीन टाइप के गुगुल से बना सकते हैं। तो एक है काला जो गुगुल रहता है वह रक्त और पित्तगामी रहता है। हम लोग किस तरह का गुगुल यूज करें उस पर डिपेंड करते हैं। तो रक्त और पित्तगामी रहता है, रक्त धातु पे काम करता है और पित्त पे काम करता है, तो ये काला गुगुल रहता है। एक पीला गुगुल रहता है वो कफ और पित्त पे काम करता है। और उसके बाद में जो सफेद गुगुल रहता है वह वात और पित्त पे काम करता है। इसीलिए ना सफेद वाला वात और पित्त पे काम करता है, पीला वाला कफ और पित्त पे काम करता है, काला गुगुल रक्त और पित्त पे काम करता है। इसको ध्यान में रख के कौन सा त्रिफला गुगुल में कौन सा पीला वाला यूज किया है, काला वाला यूज किया है या सफेद वाला यूज किया है, उसकी तरह से इसका प्रयोग करना चाहिए। उसी तरह से सावधानी रूप में यह करना चाहिए कि त्रिफला गुगुल का प्रयोग ज़्यादा मात्रा में नहीं करना। ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा दिन तक करेंगे तो आरोग्यवर्धिनी से जो रुक्षता आती है उसी तरह की रुक्षता आती है। कम मात्रा ठीक है, एक दो गोली ठीक है उसको रस, अब क्या है ना कि ज़्यादा अगर हम देंगे, ज़्यादा हैवी डोज में देंगे पेशेंट को ना अग्निमांद्य भी होती है, रुक्षता भी हो जाएगा। इसलिए ना इसको कम मात्रा में ही दीजिए, पेशेंट भी सेटिस्फाइड रहेगा और रसायन कार्य भी होता है।
मेडिसिन जो होता है वो मेडिसिन के रूप में ही यूज़ करना चाहिए। हमें इसको फास्ट रिजल्ट देना है, इसलिए ज़्यादा नहीं देना है। और दूसरा जो मैंने परहेज बताया कि खट्टा चीज़ नहीं देना है, खट्टा चीज़ के साथ देंगे तो इसका जो विपाक बनेगा, जो मतलब आहार रस बनेगा मेडिसिन का, वह विकृत हो जाएगा, इसलिए खट्टा चीज़ के साथ बिल्कुल भी नहीं देना है। तीक्ष्ण मद्य नहीं देना है, अजीर्ण में इसको नहीं देना है। उसके बाद में क्योंकि यह अजीर्ण में लशुनादि वटी या आरोग्यवर्धिनी वटी जैसा सारकिट विभजन और दीपन पाचन नहीं है, तो इसलिए अजीर्ण में इसको नहीं देना है। दूसरा, अति मैथुन नहीं करना है, अति व्यायाम नहीं करना है, मतलब वर्कआउट नहीं करना है जिम में जाके, फिर बहुत ज़्यादा धूप में नहीं घूमना है, बहुत ज़्यादा क्रोध नहीं करना है, नहीं तो इसका इफेक्ट अच्छा नहीं आएगा। और लोग यही सब नहीं फॉलो करते हैं और फिर बोलते हैं कि त्रिफला गूगल से रिजल्ट क्या है। तो इसका नियम अगर पालेंगे तो हर तरह के जख्म में इसका प्रयोग करिए, बहुत ही अच्छा बेस्ट एंटीबायोटिक है और आप लोग को बहुत अच्छा हंड्रेड परसेंट अच्छा रिजल्ट आएगा। अब मैं लेक्चर बंद करता हूँ और आप लोगों के क्वेश्चन आंसर देखता हूँ। ठीक है। डॉक्टर रजनीश शर्मा जी प्रणाम सर आपको, डॉक्टर राहुल जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर गायत्री जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर अनीता जी नमस्ते प्रणाम आपको। आ, एक मिनट ये ऊपर चला गया। डॉक्टर जॉली जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर योगेश महाजन जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर सुरेश जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर सोनल पटेल जी नमस्ते प्रणाम आपको। आप लोग भी त्रिफला गूगल बनाइए, बहुत अच्छा फायदा करता है। डॉक्टर गोपाल जी नमस्ते प्रणाम आपको, doctor Rahul Sharma ji good evening आपको, आपको भी गुड इवनिंग। डॉक्टर उषा जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर सोनम जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर श्वेता जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर रेनू पांडे जी प्रणाम आपको। राहुल शर्मा जी पूछ रहे हैं कि एक बार रिपीट कर दीजिए क्वांटिटी। तो यह आ, मतलब क्या करना है कि दो दो रत्ती की गोली बनानी है, दो दो रत्ती मतलब टू फिफ्टी एम जी एम इतना का गोली रहा या पाँच सौ एम जी एम का गोली रहा, इसको दो दो गोली सुबह शाम दे सकते हैं हम लोग, बहुत अच्छा फायदा होता है। डॉक्टर सोनल जी पूछ रही हैं, सोनल पटेल जी पूछ रहे हैं कि गूगल फ्रेश और ओल्ड बहुत डिफ्रेंशिएट एक्सप्लेन करिए, कौन सा गूगल बेस्ट है और खुद त्रिफला गूगल बनाने के लिए ओल्ड गूगल लेना है या नया लेना है या ओल्ड। अब देखिए, अगर आपको वेट लॉस करवाना है पेशेंट में तो पुराना वाला गूगल लीजिए और शुद्ध किया हुआ गूगल लीजिए। पुराना वाला गूगल जो रहता है वह वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा रहता है। अगर नया वाला लेंगी तो पतले को मोटा बनाने के लिए, उसके लिए नया वाला यूज़ करते हैं। आपको जो चीज़ के लिए चाहिए उसके हिसाब से फ्रेश या ओल्ड का प्रयोग करिए। डॉक्टर चौबे जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर हरजीत सिंह जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर मनोज जी प्रणाम आपको। डॉक्टर हिमांशु जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर संग्राम जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर शंभूनाथ प्रसाद जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर श्वेता जी नमस्ते प्रणाम आपको।
डॉक्टर सविता पाटिल जी पूछ रहे हैं, Triphala guggul can be given in ringworm infection. Yes, ringworm infection में बहुत अच्छा काम करता है। जहां भी क्लेद जन्य संप्राप्ति हो रही है, जहां पर भी बहुत ज्यादा विकृत क्लेद है, उसकी वहां पे अगर हमने इसका प्रयोग किया बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। आप दीजिए, स्किन इन्फेक्शन में दे सकते हैं, रिंग इन्फेक्शन, रिंगवॉर्म इन्फेक्शन में दे सकते हैं, कुष्ठ में दे सकते हैं, हर जगह पे दे सकते हैं। और ये कृमियों को भी नष्ट कर देता है और बहुत अच्छा फायदा करता है। आप दीजिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। आ, श्वेता जी पूछ रहे हैं स्नेह पान के लिए कौन सा स्नेह? घृत, गाय का घी सबसे बेस्ट रहता है। गूगल को भी शुद्ध, शुद्ध करते हैं तो गाय के घी में ही करते हैं, तो एक एक दो दो चम्मच आप घी देंगे तो कंपलसरी देना है। त्रिफला गूगल का अच्छा रिजल्ट चाहिए तो घी का पान एक दो चम्मच खाने में तो करना ही करना है। डॉक्टर अरुणा जी कुछ भी पूछ रही है, उल्टा उल्टा क्वेश्चन कैसे पूछ रहे हैं कि अल्सरेटिव कोलाइटिस में स्क्रैपिंग एक्शन इरिटेट करेगा, कैन यू एक्सप्लेन? बिल्कुल नहीं करेगा। अल्सरेटिव कोलाइटिस में क्या रहता है? अल्सरेशन रहता है और कोलोन का इन्फ्लेमेशन रहता है, तो यह कैसे स्क्रैपिंग कैसे करेगा? यह आपके दिमाग में स्क्रैपिंग करता है, लेखन करता है। यह व्रण शोधक है, व्रण रोपक है। जो भी क्लेद है आयुर्वेद की दृष्टि से देखिए, एलोपैथी की दृष्टि से नहीं, आ, मतलब आप अगर आयुर्वेद से देखेंगे तो क्लेद बहुत ज्यादा रहता है उसमें, वहां पे अल्सरेशन रहता है, कोलाइटिस में इन्फ्लेमेशन रहता है। तो यह क्या करता है, एंटीबायोटिक की तरह उसको हील कर देता है। दूसरा अल्सरेशन को आ, मतलब ग्रेनुलेशन टिश्यू बना के उसको जख्म भरता है, क्लेद को निकाल देता है। दूसरा यह आम का पचन करता है, अग्नि को प्रदीप्त करता है, अग्नि को प्रदीप्त कर रहा है, आम का पचन कर रहा है, तो आ, आ, ये जो कोलोन के जो इंटरनल लेयर्स हैं उसको ये हील करते हुए जा रहे हैं। उसको ऐसा करेगा तो स्क्रैपिंग एक्शन की, आप केवल गूगल का स्क्रैपिंग एक्शन, स्क्रैपिंग एक्शन पे ही मत रहिए, लेखन कार्य ही नहीं रहता, यह व्रण रोपक करता है, व्रण का शोधन करता है और रक्ताणुओं को बढ़ा रहा है, फिर डब्ल्यू बी सी को अच्छा कर रहा है, जख्म को भरने का काम कर रहा है, उस वो काम देखिए। ये दवाई ऐसी है ना कि लेखन भी कर रही है, व्रण का भी रोपण कर रही है, क्लेद का भी नाश कर रही है, कृमियों को भी नाश कर रही है, मल्टीपर्पज है। और ये मेडिसिन खुद डिसाइड करती है कि इसको कौन से जगह पे क्या काम करना है। हम लोग इसको बोल रहे हैं तो यह मेद का लेखन कर रही है, लेकिन जो नॉर्मल सेल्स और टिश्यूज हैं उसको यह व्रण का रोपण करती है, यह मेडिसिन खुद डिसाइड करती है। इसलिए ना ऐसा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछना ही नहीं चाहिए और सोचना भी नहीं चाहिए कि स्क्रैपिंग होगा तो इरिटेट करेगा। आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ। मैंने इतने हजारों अल्सरेटिव कोलाइटिस के पेशेंट को दिया है त्रिफला गूगल, बहुत जल्दी पेशेंट ठीक हो जाते हैं। बाद में कोलोनोस्कोपी करके चेक किया तो पेशेंट का पूरा कोलोन था पूरी तरह से रीजनरेट हो गया। जबकि एलोपैथी डॉक्टर्स बोलते हैं कि इरिवर्सिबल चेंजेस हो जाते हैं, वो ठीक ही नहीं हो सकता, लेकिन त्रिफला गूगल से वो ठीक हो चुका है। जो मैं बता रहा हूँ ये मैं प्रैक्टिकली मैंने देखा है, मैंने किया है, कोलोनोस्कोप का रिपोर्ट मैंने देखा है, मेरे पास है भी, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, शेयर करूंगा। ये कभी इरिटेट नहीं करता। त्रिफला गूगल खाने से कभी भी ऐसे नहीं होता कि पेट दर्द हो गया या तकलीफ हो गई। हम घृत के साथ इसका सेवन कराते हैं, पेशेंट जल्दी रिकवर हो जाता है।
डॉक्टर राजकुमार जी पूछ रहे हैं कि फिस्टुला की औषधि, फिस्टुला की औषधि ना आ, मैं तो बताऊंगा, ये त्रिफला गूगल दीजिए और बहुत अच्छा फायदा होगा। इंटरेक्टिव सेशन में आप आ जाइए राजकुमार जी, तो हम फिस्टुला का बहुत अच्छा करेंगे, क्योंकि मुझे अभी जाना है। फिस्टुला का ना परमानेंट इलाज है, तो त्रिफला गूगल यूज करके देखिए पहले। डॉक्टर दीप्ति जी नमस्ते प्रणाम। डॉक्टर श्वेता जी पूछ रही हैं कि त्रिफला गूगल अभ्रक भस्म के साथ दे सकते हैं? हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। जब फुफ्फुस का कोई काम करना है या ब्रेन में कहीं भी हीलिंग करना है तो यह अभ्रक भस्म के साथ देने से बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है, होता है। आप त्रिफला गूगल बनाते टाइम अभ्रक भस्म डाल दीजिए, बहुत अच्छे से काम करेगा। डॉक्टर ब्रिजेश जी पूछ रहे हैं कि पाइल्स और अर्श कुठार रस एंड त्रिफला गूगल दोनों दे सकते हैं? हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। अर्श कुठार रस मत्स्यों को सुखाएगा और त्रिफला गूगल अनुलोमन करेगा और अर्श कुठार रस की पावर बढ़ा देगा। तो जैसे हम सुखोई जहाज रहता है या फिर राफेल रहता है, उसमें हम मिसाइल लगा देते हैं, तो मिसाइल अलग अलग रहते हैं तो वो बहुत ताकतवर बन जाता है वो वेपन। उसी तरह से अर्श कुठार रस में त्रिफला गूगल डाल दिया, बहुत अच्छे से हील करेगा पाइल्स में, बहुत अच्छा फायदा करेगा। आपने बहुत अच्छा बताया। डॉक्टर बलविंदर सिंह जी नमस्ते प्रणाम आपको। गुरप्रीत जी पूछ रही हैं कि पाइल्स के मांस रिमूव करने के लिए किस मेडिसिन दे सकते हैं? तो है ना अपना अर्श कुठार रस है, कांकायन बटी है, फिर त्रिफला गुगुल है, अर्श अर्शोग्नि बटी है, अर्शकल्प है, बहुत सारे दवाइयाँ हैं। तो आपने वो दवा भल्लातक का चूर्ण है, या फिर अगर पाइल्स का मांस स्रावी अर्श में तो नागकेशर चूर्ण है। आप ना अवस्था के हिसाब से ये दवाइयों को दीजिए और पेशेंट का पाइल्स का मांस जो है वो पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाता है। वह ऐसा तो है नहीं, वो डायलेटेड वेन्स ही है। तो जब हम ये सब दवाइयाँ देते हैं तो पेट साफ होता है, अग्नि बढ़ता है और जो मांस है ना वो पूरी तरह से पच जाता है, अंदर ही अंदर ठीक हो जाता है। डॉक्टर कुसुम पांडे जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर श्वेता जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रमोद जी बोल रहे हैं धन्य है आपको कोटि कोटि नमन। आपको भी धन्य है, आप भी धन्य है, आपको भी कोटि कोटि नमन। डॉक्टर शर्मा जी प्रणाम आपको भी। डॉक्टर दिलीप जी नमस्ते प्रणाम आपको भी। मैं जो भी बता रहा हूँ ना, मैं ऐसे केवल किताबी नॉलेज नहीं है, मैं प्रैक्टिशनर हूँ, मैं एकेडमिक में नहीं हूँ, और मैं ना पेशेंट को देता हूँ उसी तरह से मैंने जो रिजल्ट देखा है, जो सक्सेसफुल रिजल्ट ओरिएंटेड मेडिसिन है, वही मैं आप लोगों को बताता हूँ। मुझे विश्वास है आप लोग को भी करेंगे, आप लोग का भी प्रैक्टिस बहुत अच्छा बढ़ेगा। आप लोग एंटीबायोटिक के रूप में इसका प्रयोग करिए, पेशेंट को बहुत अच्छा फायदा होता है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में तो बहुत अच्छा फायदा होता है, कुष्ठ रोगों में बहुत अच्छा फायदा होता है। सेफ मेडिसिन है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, बस ये है कि थोड़ा नियम पालना पड़ता है। डॉक्टर अश्विनी कुमार जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर विजय जी प्रणाम आपको। डॉक्टर अश्विनी जी नमस्ते प्रणाम आपको।
मनोज जी बोल रहे हैं कि बहुत अच्छा एक्सप्लेन करते हैं, तो आप लोगों के वजह से ही मैं एक्सप्लेन अच्छा करता हूँ। आप लोग ऑडियंस इतने अच्छे आते हैं तो मुझे बताने का और मन करता है। डॉक्टर कमलेश जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर ब्रह्मपुत्रा जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर रमीला पटेल जी पूछ रही हैं, long time three to two to three month Triphala guggul लेने लेना हो तो आरोग्यवर्धिनी साथ में देना चाहिए क्या? हाँ दे सकते हैं, लेकिन आरोग्यवर्धिनी एक मंडलम सेविता मतलब फोर्टी टू डेज दे के फिर उसका ब्रेक लेना चाहिए, फिर उसके बाद में फिर आरोग्यवर्धिनी देना चाहिए। त्रिफला गुगुल जो है वो रसायन के रूप में कंटिन्यू दे सकते हैं, लेकिन इसका डोज कम होना चाहिए। त्रिफला गुगुल अगर आपने बीस बीस गोलियां दी तो साइड इफेक्ट हो सकता है। जो मैंने बताया कि क्या क्या साइड इफेक्ट होता है, वह लेने से क्या होता है कि यकृत और फुफ्फुस में विकृति हो सकती है। ज़्यादा डोज देने से आंखों के आगे अंधेरा छा सकता है, मुंह सूख सकता है, और क्लैब्यता आ सकती है, कार्श्यता आ सकती है, मूर्छा आ सकती है। क्योंकि जैसे अरुणा जी ने कहा कि स्क्रैपिंग एक्शन भी होता है, ज़्यादा डोज देने से क्या होगा, लेखन कार्य ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो इसलिए ना कम मात्रा में ही देना है, एक एक या दो दो गोली ही कंटिन्यू दे सकते हैं, बहुत अच्छा फायदा होगा। डॉक्टर श्वेता जी पूछ रहे हैं कि आ, कास में त्रिफला गुगुल वासा पिपली कितनी मात्रा में लें? तो अगर आपने वासा ले लिया, एक चम्मच ले लिया वासा चूर्ण, फिर पिपली ले लिया आधा चम्मच ले लिया, और त्रिफला गुगुल दो गोलियां ले ली, और ये घी और मधु के साथ विषम मात्रा में मधु और घी ले लिया, कास में बहुत अच्छा फायदा होता है। ड्राई कास है तो इसमें कंटकारी घृत दे दीजिए या सादा घी दे दीजिए, तो ड्राई कास में बहुत अच्छा हो। अगर ये मतलब कफ के साथ खांसी आ रही है तो उसमें ये त्रिफला गुगुल, वासा पिपली, त्रिकटु, यह सब समान मात्रा में भी देंगे तो बहुत अच्छा फायदा होगा। पेशेंट टू पेशेंट आप लोगों को डोज डिसाइड करना है। डॉक्टर कुंदन जी पूछ रहे हैं कि पीसीओडी के पेशेंट में निरूह दिया लेकिन बस्ती सिक्सटीन डेज, रज प्रवर्तनी रज प्रवर्तन के लिए आपने जो बताई वो बस्ती दी, वमन दिया, सब ठीक से हुआ, पेशेंट काफ़ी मोटा था, अब काफ़ी पतला हो गया। पीसीओडी है तो मोटा नहीं था, मोटी थी, ऐसे बोलिए, अब काफ़ी पतली हो गई, अग्नि अच्छे से दीपन हो गया, सब ठीक हुआ, बट पीरियड्स नहीं आ रहे। पुष्प धनवारस वन बीडी देवदारवरिष्ठ टाप्या दिलो फलघृत, बट पीरियड नहीं आ रहे, टू पॉइंट फाइव मंथ हो गए, ट्रीटमेंट क्या करना है? कुंदन जी ने आपने दवाइयाँ तो सब अच्छी दी, लेकिन आपने एक काम पे ध्यान नहीं दिया कि इनको रस पाचक रक्त पाचक नहीं दिया। ताप्यादि लौह दिया तो उसके साथ में नवायस लौह दीजिए। क्या है कि ना रस और रक्त अच्छा बनना चाहिए, रस और रक्त का प्रसादन अच्छा होना चाहिए। दूसरा बात है कि पेशेंट को प्राणायाम करने को बोलिए, पेशेंट का वजन और कम होना चाहिए, एक्सरसाइज बोलिए, दिनचर्या अच्छा करने को बोलिए, रोज सुबह उठ के उनको दौड़ने को बोलिए। तो ऐसे करने से क्या होगा ना, उनका रज प्रवर्तन होने लगेगा। दूसरा, आर्तव जनन के लिए तिल का जो ये क्वाथ होता है, काला तिल लेके आइए और उसका क्वाथ बना के और उसमें ये थोड़ा डाल दीजिए, गुड़ डाल दीजिए और वह पीने के लिए दीजिए। तो ना वो आर्तव जनन होता है, तिल जो होता है ना आर्तव जनन होता है और उससे ना बहुत अच्छा पेशेंट को फायदा होगा। आपका ट्रीटमेंट अभी तक तो सही है, वजन भी कम हो रहा है पेशेंट का, बस यही है कि पीरियड्स नहीं आ रहे। तो पीरियड्स आने के लिए उनको दिनचर्या में थोड़ा चेंजेस करिए और दूसरा ताप्यादि लौह के साथ नवायस लौह, रस पाचक रक्त पाचक दे दीजिए और दूसरा तिल जो मैंने बताया वो करिए। आप देखिएगा पेशेंट को कंटिन्यू मेंसेस आएगा। और जो फल घृत है ना पाँच एम एल नहीं चाहिए, उनको ज़्यादा दीजिए, चार चार चम्मच दिन में तीन बार दीजिए। बीडी नहीं टी डी एस दीजिए, चार चार बड़ा चम्मच, मतलब पच्चीस एम एल तक, इतना ज़्यादा मात्रा में फल घृत देना है। जितना ज़्यादा स्नेहन होगा उतना जल्दी आर्तव आने लगेगा, उनका वायु का अनुलोमन होगा, स्रोतोरोध और शोष जो है वो ठीक हो जाएगा। इतना चेंजेस करिए तो फिर आप मुझे ये जरूर बताइएगा। डॉक्टर अमन सिंह जी नमस्ते प्रणाम। आप अमन सिंह जी पूछ रहे हैं कि कौन सा त्रिफला गूगल यूज़ करें। मैंने तो तीन टाइप के त्रिफला गूगल बताए हैं, अब आपको डिसाइड करना है कि आप कौन सा यूज़ करते हैं। आ, आ, ये श्वेता जी पूछ रहे हैं कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो कौन से काल में दे। कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो व्यानोदान काल, खाना खाने के बाद दे दीजिए, तो कोलेस्ट्रॉल जो है वो व्यान वायु पे काम करेगा, उदान वायु पे कार्य करेगा। तीन महीना से दीजिए, तीन से छः महीना दीजिए, कोलेस्ट्रॉल हर महीने में चेक कराते रहिए, वो कोलेस्ट्रॉल कम होते जाएगा। डॉक्टर स्वाति जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर श्वेता जी मेदोहर वटी बंद करके त्रिफला गूगल दे सकते हैं, कितने दिन दे सकते हैं? कंटिन्यू दे सकते हैं ना सरोज श्वेता जी। मेदोहर वटी जो है वो वेट लॉस के लिए है और त्रिफला गुगुल मेद भी कम करता है, अंदर का शोथ भी कम करता है, सूजन भी बंद करता है। यह आप डिसाइड करें कि मेदोहर वटी से ज़्यादा अच्छा फायदा हो रहा है कि त्रिफला गुगुल से। मेरे पेशेंट टू पेशेंट डिपेंड करता है। मैं किसी को मेदोहर गुगुल देता हूँ तो वेट लॉस होता है, किसी को त्रिफला गुगुल देता हूँ तो उनको, और मेदोहर वटी में और त्रिफला गुगुल में थोड़ा ही तो डिफरेंस है। मेदोहर वटी में क्या है, ये डाला हुआ है, त्रिकटु डाला हुआ है, त्रिफला में, त्रिफला गूगल में नहीं डाला हुआ है त्रिकटु। बाकी तो ऑलमोस्ट सेम ही है, दोनों गूगल दोनों हैं। त्रिफला गूगल वही है। मेदोहर वटी थोड़ा और ज़्यादा अच्छा है क्वालिटी में, मतलब उसमें क्योंकि कंटेंट्स अच्छे हैं। ये आप कितने दिन दे सकते हैं, आप कंटिन्यू दे सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। रसायन है, मेडिसिन बल्ले है, रसायन के रूप में दे सकते हैं। डॉक्टर सरोज जी नमस्ते प्रणाम आपको। चरक संहिता जी प्रणाम आपको, आपका नाम ही है चरक संहिता, बहुत अच्छा नाम है। डॉक्टर अजय कुमार जी प्रणाम आपको। डॉक्टर संजय पटेल जी नमस्ते प्रणाम आपको। आ, इन्होंने कहा, कविता जी पूछ, पूछ रहे हैं कि Triphala guggul can be used with guduchi satva. Guduchi सत्व के साथ कहाँ यूज करना है, जहाँ पे जैसे पित्त की संप्राप्ति हो रही है, पित्त की संप्राप्ति हो रही है, हाइपरथायरॉयडिज्म है, गॉइटर है, वहां पर गुडुची सत्व अगर दे दिया तो बहुत अच्छा फायदा होगा। और मैंने एक जगह बताया था कि जहां पर थ्रोम्बोसिस हो गया है वहां पे भी यूज कर सकते हैं। गुडुची सत्व जहां जहां काम करता है, पुए में में मैंने बताया, पुए में में भी उसका बहुत ज़्यादा फायदा होता है। गुडुची सत्व का आप देखिए कहाँ, मैं एक, एक लेक्चर रखने वाला हूँ गुडुची सत्व का क्लिनिकल एक्सपीरियंसेस, वहाँ पे हम त्रिफला गूगल का यूज़ कर सकते हैं।
गुडुची शुद्ध कैसे करें, ट्रेडिशनल थियरी क्या है? तो ये बताया ना कि त्रिफला के काढ़े में गुगुल को डाल के और उसको उबालना है मंद अग्नि पे, और उसके बाद में उसको जो पतला हो जाएगा गुगुल उसको गोघृत में डाल के छान लेना है, तो उसके बाद में ये शुद्ध गुगुल हो जाता है। ऐसा तो बताया ही है ना ग्रंथों में। विजू जी नमस्ते आपको भी। प्राची जी पूछ रहे हैं कि पीसीओडी में कौन सा मेडिसिन दे सकते हैं। पीसीओडी में तो लेखन करने वाली बहुत सारी दुनिया डेढ़ लाख दवाइयां हैं। चंद्रप्रभावटी दे दीजिए, फिर कांचनार गुगुल दे दीजिए, फिर उसके बाद में त्रिफला गुगुल दे दीजिए, लेखनीय गण का काढ़ा दे दीजिए, कांच क्रव्याद रसवटी दे दीजिए, आरोग्यवर्धिनी वटी दे दीजिए, ताम्र भस्म दे दीजिए। बहुत सारी दवाइयाँ हैं पीसीओडी में। आपके पीसीओडी के पेशेंट को क्या क्या तकलीफ हो रहा है उस हिसाब से मेडिसिन का सिलेक्शन करना है। वैद्य अवंतिका जी पूछ रही हैं कि प्रणाम सर, जब आमावस्था हो तब से घृत का पान सजेस्ट करना है? नहीं, जब आमावस्था है तो तब शुरू में नहीं देना है। त्रिफला गुगुल दीपन पाचन करेगा, जब अग्नि अच्छा हो जाए, भूख लगने लगे, आमावस्था निकल जाए, तब घृत का पान करना है। पहले अगर देंगे तो तकलीफ होगा। डॉक्टर शिल्पा जी पूछ रही हैं, हेलो नमस्ते, आपको भी नमस्ते, प्रणाम आपको। ब्रह्मपुत्रा जी पूछ रहे हैं कि repeat the right proportion of each content of Triphala guggul. आप मेरा ये जो वीडियो है ना इसको पीछा कर पीछे करके रिवाइंड करके पूरा सुन लीजिए। डॉक्टर ज्योति जी पूछ रहे हैं कि रिकरेंट टाइफाइड फीवर में क्या करें। आप एक तो उसमें जो रिकरेंट टाइफाइड फीवर हो रहा है ना, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि ये महासुदर्शन क्वाथ दे सकते हैं, रिकरेंट जो हो रहा है। फिर जय मंगल रस जो रहता है टाइफाइड फीवर में बेस्ट दवाई है। फिर उसके बाद में रस पाचक, रक्त पाचक, जो भी लक्षण दिख रहे हैं उस हिसाब से महासुदर्शन क्वाथ, महाज्वरांकुश रस, आम का पचन करना है हमें। और दूसरा है कि अग्नि को प्रदीप्त करना है, तो आरोग्यवर्धिनी बहुत अच्छा काम करता है, परपट्टी कल्प अच्छा काम करता है। जो सिम्टम है ना उस हिसाब से डायग्नोज करिए। टाइफाइड फीवर ये चरक संहिता में कहीं नहीं लिखा है। जो जो सिम्टम मैच हो रहे हैं उस हिसाब से हमें वात कफज है, पित्त कफज है, वात कफज है, जो सिम्टम मैच हो रहा है टाइफाइड फीवर में उसका चिकित्सा करना है। आप ना एलोपैथी को आयुर्वेद में घुसाने की कोशिश ना करिए, या आयुर्वेद में एलोपैथी मत घुसाइए। आपको अपना आयुर्वेद का डायग्नोज करना है और तभी ट्रीटमेंट देना है। डॉक्टर रजनीश शर्मा जी पूछ रहे हैं कि पेशेंट स्लिम हो और ट्राइग्लिसराइड 500 तक इंक्रीज हो गया, कौन सा गूगल यूज़ करना है? तो त्रिफला गूगल यूज़ कर सकते हैं, कांचनार गूगल यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं होगा कि वो और स्लिम हो जाएगा, त्रिफला गूगल देंगे ना तो और स्लिम नहीं होगा, बिल्कुल भी चिंता मत करिए। लेखनीय गण का काढ़ा दे दीजिए, आरोग्यवर्धिनी दे दीजिए, चंद्रप्रभा दे दीजिए, तो वो 500 जब है ट्राइग्लिसराइड तीन महीने में नॉर्मल जगह, पेशेंट का वेट भी कम नहीं होगा, बैलेंस रहेगा।
सोनम जी पूछ रहे हैं आमातिसार में त्रिफला गूगल में यूज कर सकते हैं? हाँ दे सकते हैं ना, त्रिफला गूगल दे सकते हैं। आम का पचन भी करेगा, इन्फेक्शन भी ठीक करेगा, और दूसरा क्या है कि आम को निकालेगा भी, दीपन पाचन भी है, ग्राही भी है, तो त्रिफला गूगल यूज कर सकते हैं। वरुण कुमार जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर कुंदन जी नवायस लोह रस पाचक रक्त पाचक फलघृत फोर टी डी एस काले तिल, थैंक्स। हाँ जो मैंने बताया ना कुंदन जी आप करिए, ये आपका केस सॉल्व हो गया ना। और आप अगर हो सके तो उनको ना मात्रा बस्ती दे दीजिए, सहचर तेल का या सहचरादि तेल या ना क्षीर बला तेल का दे दीजिए, इतना अच्छा रिजल्ट आता है। आप एक बार उनको बस्ती सिखा दीजिए, पेशेंट को मेंसेस आने लगेगा, इतना अच्छा मेंसेस आएगा, इतना अच्छा कि आपको वो याद करेंगे कि आपने परमानेंट इसको ठीक कर दिया। क्योंकि ना जितने भी योनि व्यापत होते हैं, योनि के रोग होते हैं, इसमें वायु का प्रकोप होता है। जब शमन दवाइयों से उतना इफेक्ट नहीं आ रहा है तो बस्ती दे देना चाहिए, शमन चिकित्सा मतलब पंचकर्म करना चाहिए। तो मात्रा बस्ती दे देंगे ना, पेशेंट को मेंसेस रेगुलर हो जाएगा और परमानेंट अच्छा हो जाएगा। कुंदन जी पूछ रहे हैं कि दशमूल बस्ती देने से अपान वायु ठीक होने से पीरियड्स आ सकते हैं। हाँ वही जो आप बोल रहे हैं मैं वही बोल रहा हूँ। दशमूल का काढ़ा दे दीजिए और धानवंतर तेल दे दीजिए या सहचर तेल या क्षीरबला तेल, इसका कोई एक सेलेक्ट करके आप बस्ती दीजिए, पेशेंट को जरूर आएगा मेंसेस। वायु कभी कभी रुका हुआ रहता है, जिसको हम विमूढ़ वायु बोलते हैं, मूर्ख की तरह वायु बैठा हुआ रहता है, मूढ़ वायु रहता है, उसको हमें अनुलोमित करना है। वायु जब अनुलोमित होगा तो अपान वायु जब निकलेगा तो बस्ती मतलब उससे क्या होगा कि मेंसेस भी रेगुलर हो जाएंगे। अपान वायु को अच्छा करने के लिए बस्ती सर्वश्रेष्ठ है चिकित्सा। गुरप्रीत जी, और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, चरक संहिता में पुनर्वसु आत्रेय जी ने बोला है। गुरप्रीत जी पूछ रहे हैं कि अल्सरेटिव कोलाइटिस पेशेंट को अगर म्यूकस आ रहा है, त्रिफला गूगल के साथ कौन सा मेडिसिन दे सकते हैं? अगर म्यूकस आ रहा है, आप अगर पर्टिकुलर म्यूकस आने के लिए पूछ रही हैं तो त्रिफला गूगल के साथ में अगर एरंड तेल देंगे रात को दो चम्मच या चार चम्मच, तो वो म्यूकस को निकाल देगा और जो बार बार म्यूकस प्रोडक्शन हो रहा है उस पर कंट्रोल हो जाएगा। उसमें और भी बहुत सारा दवाइयाँ दे सकते हैं, लेकिन एरंड तेल आपने जो क्वेश्चन पूछा उसका मैं आंसर बता रहा हूँ। आप स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछेंगे मैं स्पेसिफिक आंसर दूंगा। डॉक्टर सोनल जी धन्यवाद आपको भी, doctor Shweta ji thank you आपको भी, डॉक्टर वरुण जी नमस्ते प्रणाम आपको भी। आ, प्राची जी पूछ रहे हैं थायराइड में त्रिफला गूगल दे सकते हैं? थायराइड में त्रिफला गूगल दे सकते हैं। फिर एक सर का फॉर्मूला है हमारे गुरु जी का, वो लिख लीजिए। बच्चा है, पुनर्नवा है, अमृता सत्व है और प्याज है। प्याज अगर जंगली प्याज मिले तो बहुत अच्छा है, या सफ़ेद प्याज उसके साथ में दीजिए, थायराइड का T S H, T three, T four सब बैलेंस हो जाता है। डॉक्टर ओम प्रकाश शर्मा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर हाँ पंचकर्मा पे हाँ मैं लेक्चर लूंगा, ये पूरा फरवरी चला गया, हम सोचते रह गए कि पंचकर्मा पे लेक्चर लेना है, मैं लूंगा। डॉक्टर ज्योति जी पूछ रही हैं कि patient came with history of typhoid, उससे लेग पेन और बर्निंग सेंसेशन रहती है, रिनाइटिस भी है, तो क्या करें?
अगर टाइफॉइड है और लेग पेन है, बर्निंग सेंसेशन है, बर्निंग सेंसेशन है तो उनको पित्त शामक चिकित्सा दीजिए, लेग पेन है तो वात शामक दीजिए, रिनाइटिस है तो नस्य दीजिए, शिरोविरेचन मतलब जैसे षडबिंदु तेल का नस्य दे दीजिए। सबसे अच्छा तो अभी ये सारे कंडीशन है तो ज्योति जी आपने वमन दे दीजिए पेशेंट को, वमन का टाइम है अभी, वमन देने से पेशेंट को बहुत अच्छा रिकवरी होगा, आप दीजिए। और आप लोग को कोई भी ऐसे डिफिकल्टी आ रही है, वैद्य विमल जी प्रणाम आपको, आप, आप लोग को कोई भी डिफिकल्टी आ, डिफिकल्टी आ रही है ना तो आप मुझे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को ना नंबर देता हूँ आप अपना। आप लोग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, मैं आप लोग को जानता नहीं हूँ लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि आप लोग ना मेरे ही हैं, मतलब सब लोग सारी जीवात्माएं हम एक ही हैं, एक ही परमात्मा के अंश हैं। तो ना मैं चाहता हूँ कि आप लोग का प्रैक्टिस को मैं और बढ़ाऊँ। मेरा तो प्रैक्टिस बहुत अच्छा है लेकिन मैं चाहता हूँ आप लोगों को मैं हेल्प करूँ। आप लोग जहाँ भी जो भी प्रांत में रहते हैं भारत के या विदेश में रहते हैं, आप लोग का प्रैक्टिस बहुत अच्छा हो और कोई साइड इफेक्ट ना हो, पेशेंट आप लोगों को बहुत ज़्यादा पैसा दे, आप लोग, आप लोग का यश कीर्ति नाम सब अच्छा हो, आप लोग को सुख मिले आयुर्वेद का प्रैक्टिस करने से, धन्वंतरी भगवान का आशीर्वाद मिले। इसलिए मैं आप लोगों को गाइड करता हूँ, बाकी तो आप लोग ही करने वाले हैं। मेरा काम है मैं पूना में बैठ के आप लोग को गाइड करता हूँ, बाकी दव-, दवाइयाँ आप देंगे, आप डोजेस देखेंगे, आप लोग को यश की प्राप्ति होगी, हीलिंग एंड होगा। तो मैं यही शुभकामनाएं देता हूँ। अब मेरा लेक्चर बंद करने का टाइम आ गया है, 1 घंटा 15 मिनट हो गया है, तो मैं लेक्चर बंद करता हूँ। हम लोग 9:15 बजे इंटरेक्टिव सेशन में मिलेंगे, तब हम लोग आगे और चर्चा करेंगे। प्रणाम आप लोगों को, थैंक यू.